गुड मॉर्निंग इस्टूडेंट्स बेलकम टू पी पी आर स्टडी हांसलों के तरकस में कोशिसों का तीर जिन्दा रखना हार जाना चाहे सब कुछ जिन्दगी में लेकिन एक वर फिर फे जीतने की उमीद को जिन्दा रखना ये उन लोगों के लिए है जो मैथमेटिक्स से उमीद छुड़ चुके हैं कि उनको गड़ित नहीं आयेगी लेकिन इससे आप पीछा नहीं छुड़ा सकते हो अगर आप competition का exam देते हो या आप academic का exam देते हो कुछ भी करते हो मानते हैं कोई exam नहीं देते हो आप सिरफ और सिरफ अपना घर ग्रेशती चला रहे हो तब भ प्रित का लगाना मतलब होता है है न तो भीया आज से हमारी ये कोसिस है जो बच्चे उम्मीद छोड़ चुके हैं चाहिए वो बच्चे हैं बच्चों के पापा मम्मी हैं उनको मैथ नहीं आती है उनको मैथ आएगी यह हमारी पूरी सो परसद गारंटी होगी यह गारंटी हम अकेले नहीं बलकि पीवियार स्टडी के लगबग धाई लाकी स्टूटेंट मिल के ले रहें क्योंकि उनका विश्वास इतना लोगों को जोड़ा है हमारी जो क्लास होगी वह कलास फ़र्श टू टैन तक होगी एकदम बेसि सबसे पहले जब हम इस्कूल जाते हैं तो हम लोगों को गिंती सिखाए जाती है हम जहां तक उमीद करते हैं आपको गिंती आती होगी एक दो तीन चार पांचे साथ आट नौदास ऐसे करके सो तक आता है आपको वन टू हंड़े यह सब को आता है उसके बाद जब गिंती जरबी आने लगती है तो बच्चे को क्या सिखाया जाता है पहाड़ा सिखा जाता है टेबल जीसे बोलते हैं अगरापको टेबल नहीं आता तो आप कमेंट करके बताना मैं आपको ट्रिक वता दूंग आपो याद कर लें ऑल कि टेबल और गिंटी या नि किन पहाला आने क के बाद बच्चे को mathematics में अंदर गुसाया जाता है तब वो जोड़ना घटाना सीखता है वो कैसे ऐसे ही तो सीखता है ना कि 3 में 1 8 करेंगे तो कितना होगा इससे छोटा तो हमें ने लगता कुछ होता है और हम यहीं से सुरू करते हैं और उसके बाद आप क्लाफ टैन लेब आधा मिनट दो मिनट देख लिए बास निकल लिए ऐसे कुछ नहीं होने माला है ताइम देना पड़ेगा और दिल दिमाग दोनों लगाना पड़ेगा जैसे आप किसी से प्यार करते हैं तो फिर आप समझ सकते हैं आगे क्या होता है तो बस वैसे ही आपको क्या करना इसके दिन मेरी तेरी बात नहीं होती दिन नहीं गुजरता और रात नहीं होती तो बात करना मैस्टेक से भी लेकिन डेली रेगुलर मिलना कैसे इनको ट्राइ करना हल करने के लिए हर दिन मतलब कुछ न कुछ अब बैस करना देखिए ऐसे ही तो होता ना बच्चा सीखता है भी थ्री में फोरेड करना कैसे करेगा यह तो मैं एक एक जामपल बता रहा हूं घबराना मत कि मैं यह करूंगा ने भागना मत आपको मैं में जोड़ना है तो तीन लाइन की चलो चार जोड़ना है तो चार लाइन की चलो यह तो सिखाते थे बच्चे को भाई हम भी ऐसे ही सिखाए है तो 1234567 टूटल 7 हुआ इसलिए यहां पर क्या लिख देते साथ लिख देते इससे चोटा तो हमें लगता कुछ होता है और यह यह आपको आता है यह यह आपका फ़र्स डिश्टेप का जोड़ना हो गया वैसे भी बच्चे को आशे सिखाते हैं तीन में चार जोड़ना है तो बच्चा जोड़ लो एक दो तीन यह तीन एंगुली हो गई ऐसे तो बच्चपन में हम लोग सीखे हैं यह चार हो गई अब सब को गिन लो सब को गिन लो एक दो तीन चार पांच छे साथ हो गई इससे चोटा कुछ नहीं होता है जब बच्चे को यह चीज आने लगती है तो फिर कहां बढ़ते हैं हम लोग फिर थोड़ा और आगे बढ जब बच्चा थोड़ा और बड़ा होता है तो यहां से सीखता है फिर यह देखो भाई अब यह इन्हें बोलते हैं दो आदत वाले जोड़ना हां टू डिजिट है ना इनमें वन वन डिजिट का काम खतम हो गया बहुत ही प्यार से देखना मैं बार बार बता रहा हूं कला हाफिल ओ हासिल वाला हो गया अभी एक इस्टेप आगे बढ़ गया थोड़ा मैं और पीछे ही रहना है इसको यहां ऐसा मत करो मनलो यहां पर मैंने चार करती है ठीक है चार और तीन अभी एड किये थे हम साथ हुआ था आपको पता है यह दो दो चार इसमें हासिल नहीं आ आया था कहरी वाला वह चीज सुरू होता है क्यों जी यहीं तो होता ना भाया थाड़ी स्टेप में मैं आपको आपकी पुरानी यादें आपके सामने ला रहा हूं जो आप बच्पन में करते थे ऐसा ही ना देखो अब अगर हासिल वाले में बात करें तो यह अब यहां प उसमें उसमें एक हासिल आजाता है और जब और गयाम जाना वो क्या करते लाएं यहां पे लाकर लिख देते हैं और जो पहले का डिजिट है यान यह दूछी परावाला में यह थाशिसा इसकी चुर्पी प्रें आके चपक जाता है अब इसके बाद में हम इन सब को जोड़ेंगे थ्री में वन जोड़ेंगे फोर और यह हांसिल भी जोड़ेंगे फाइफ क्यों यही तो पढ़ते ना भाईया आप जोडने में पास हो गए इससे बहुत सारे कुशन कर लेना अगर आपको नहीं आता रियल में कमेंट करना तो यह जोड़ने वाली परिक्ष्छा में पास हो गया पहला यह सभी को लगभाग आता होगा जोड़ना में अगर बात करें तो और भी आता है दसमलों असंबलों भी रहता है वो सब बाद में करेंगे पहले इस्टप बाई स्टप देखो सीडी बाई सीडी आम लोग चलेंग और मैं कुछ भी एडिट नहीं करता वीडियो में हर दिन तो मैं वीडियो रोकवा की मिटाता था लेकिन आज मैं आपके सामने मिटाओंगा पोचूंगा सब चलो देखो इससे आपका डारेक्ट लगाओ जुड़ेगा चलो अब होता है घटाना घटाना कब होता है सिंपल सा मानलो कि आप कोई पढ़ाई नहीं कर रहे हो आप मार्केट गए आपके ममी पापा या कोई जो भी आपके घर में सौ रूपया का नोट दिया कि बेटा बेटी बच्चा बच्ची जाओ तुम कुछ ना करो एक किलो आलू लेकर आओ बस आज की जमाने में वहीया एक किलो आ रूपय का नोट दिया दुकानदार को दुकानदार ने एक किलो आलू दिया पच्चास रूपय की और दुकानदार ने आपको बीस रूपय रिटन कर दिया अब अगर आपको जोड़ना घटाना नहीं आता तो आपको चूना लग जाएगा देसी भासा में बोलते हैं कैसे आपको पता ही नहीं कि कितना रुपए लोटाना चाहिए और उसने 50 रुपए का आलू दे के 20 रुपए लोटा दिया मतलब टोटल हिसाब 70 रुपए का हुआ 30 रुपए क्या नानी के घर चले गए कहां गए वो दुकांदार ने आपको मैतना आने के कारण वेमानी कर लिया लेकिन अगर आपको मैतमेटिक्स आती होती तो आप बोलते कभे 100 रुपए दिया था तुमने मुझे 20 रुपए दे रहे हो 50 रुपए के आलू दिये 30 रुपए कौन देगा मतलब आप उससे जबाब करते न तो आपको यह सब्ट्रेक्शन इसमें से आना चाहिए कि इसमें से आप गटा हो गए 0 से 0 यह 10 से 5 गया 5 यानि 50 का अलू लेने के बाद आपका 50 रुपए बच रहे है यह गटा आना लेकिन सीखते कैसे हैं स्टार्टिंग में मैं वहां से आपको बताऊंगा हाँ एक बात मैं फिर से बता रहा हूं बार बार अगर आपको गड़ित नहीं आती तो यह सीरीज चल रहे है इसका हर एक पार्ट देखना जिसमें लगभग अगर आप अच्छे से सीखोगे अरग ददस मिनिट की बीडियो की बात करें तो 500 वीडियो होंगे कम से कम और अगर आधे आधे कंटे चालिस चालिस मिनट पर कि बात करें तो जलो दय्मीस होंगे ठीक है चलो ध्यान से देखो बहुत बड़ा मैं नहीं पढ़ाओंगा चुकि ज्यादा बच्चे बहुत ज्यादा देर तक नहीं देखते वीडियो छोटा ही होगा तो बिच्चा घटा आना में ले लो यह ऐसे ये पहला है है ऑर manga ut 2 यह ले लेते हैं है यह ये कि में आ decentralized देेंगे ठीक जि Speaker軌 TOP जो लाइन देख इसी तरह से क्या करोँगे यह वेन न आ कीनदा रहे होंगे ऊसकता है तो मैं आपको डीस description में नंबर दिया होगा भी लाइश्ट में नंबर दे दूंगा उस पर संफर्क करना हां चलो यह सेबन लाइन है ना 32567 क्यों अच्छा सेबन हो गया इसमें से हमें क्या करना थिरी घटाना है कितना थिरी सब्ट्रेक करना है तो इसमें से हम गिन के एक दो तीम काट देंगे अब जो नहीं काटा मैने उसको क्या करेंगे गिन लेंगे वही उत्तर हो जाएगा यूटूब की इतिहास में पहली बार ये कला से बाकी इत्ता चोटा कोई पढ़ाएगा नहीं कहेंगे यह तो कच्छा एक वाले पढ़ते केजी वाले लेकिन उन्हें नहीं पता जिनको मै है तो इतमें कुछ नहीं आता है है ना अक्सर तो आजकल का यह सिस्टम बहुत गड़ावन रहता है मतलब कोई जानने ना पाए और हम सीख भी जाए तो अपनी कमिया जो है छुपानी तो चाहिए लेकिन हर परकार की नहीं अगर अगले से आप सेर करेंगे तो हो सकता आप केंगे सिर्फ चलते रहेंगे और वह अपने कच्छुआ और खर्गोष की कहानी तो सुना होगा कैसे कच्छुआ दिरी दिरे चल करके दोड में जीत जाता है खर्गोष बहुत भागता उचलता कुटता हार जाता है तो यह क्या हुआ गटाने का दो इस्टेप आपने हर आप समझे हैं यहीं सिंपल सा है हो जाएगा बहुत प्यार से हो जाएगा देखो 9 से इस में इसको सब्ट्रेक करोगे और पनें से बनाएगा इसको करोगे यह आएगगा यहीं यह तू है यह नाइन है आप को गया दूई मेंसे तो नौ नहीं घटेगा इसमें उधार विधार का काम होता है जैसे गाउ में पहले होता था आपको पता है आपकर बच्चे हैं बुड़े हैं कुछ भी है आज ही हमारी बताती थी कि पहले पाइसा नी चलता था तो लोग कैस जीते थे जिंदे की फते अब को जैसे हमारे गहर मन लोग घर में नहीं है आपके गहर में Standards्रो नहीं है हमारे गहुं भूब लेँए बदली कर लेते ते जैसे उधार बोलते हैं है ना औक परकार से फिलाल यह तो अदली बदली हो गया अलद का मतलब यहमारे हैं पास पैसा नहीं हमें काम लग रहा है मैंने आपसे बोला बहिए पल्लीज मुझे 5 रुपई दे दो काम मुझे टॉफी खानि है तो पांच रुपई दे दिये तो फिर मैंने कहीं से मांगा चुराया पापा मंमी से फिर मैआ आपको 5 15 रुपय लटा दिया तो यह क्यया हो गया उधार तो ऐसे दिखू है किससे परडोसी से अपने देखो किया हो गयी है इसको उधार देगा एक बन जाएगा एक इसको यह माई बारा आ चैगा इसको नोगाओ घर आना सबको आता मैंने लाइन जीरो इफ लिए आगे इतना यह था पहला एक प्रकार अलग था अलग टाइप का था अब इसी पर आगे देखते जाओ जैसे मानलो मैंने लिखा 41 समझने की कोशिस करना मालो यहां पर मैंने लिखा सेबन यहां पर लिखा काया थिरी लिखते हो थिरी सही नहीं है यह असुद गिंती है सुद्ध लिखो चलो दो देखो यह थोड़ा अलग टाइप का है इसमें इसको एक उधार देगा ग्यारा बनेगा यह चार आएगा ठीक है लेकिन यह उधार देने के बाद भी तीन बचेगा और तीन से दो घटेगा तो एक आएगा है ना कितना आसान समझ में आ अब यह वीडियो बहुत बढ़ा ना हो जाए इस होज़ा से मैं थोड़ा सामने नहीं लिखा चुकि बहुत लंबा हो रहा है ना चलिए अब है गुड़ा क्या होता है वास्तों में इसकी परिभासा सीख लो कोई नहीं बताया होगा आपको मल्टिपल क्या होता है थीन और यह अन को जोड़ा एक दो तीन चार बार जोड़ा टीन उतन्य वर्रह यह कितना हो गया बाबु यह जोगया होगय ठीक है एकिशम जोड़नाrac लोगा सेयरा कि यह नंबर क्या है समझे जोड़ना का ही ये प्रो वर्जन है एक परकार से बोलो गुड़ा है न किसी गिंती को अगर आप बार बार जोड़े हो चार पांच बार जोड़े हो अरे गुड़ा कर दो उसमें बस हो गया तो अगर हम गुड़ा की परिभासा देखें तो यह कहें कि जब हम किसी एक ही गिंती को एक से अधिक बार जोड़ते हैं तो वो गुड़ा का लाती है बस कोई प्रकार का मल्टीपल ले लो ऐसे ही होता है कोई भी ले लो छोटा बड़ा इधर साइड में आपको सवाल दिख होंगे बच्पन में हम लोग जाते थे तो हमें मानलोग दो का तीन में गुड़ा करना है आप सभी स्कूल गए हो दुचाल लट खाये होंगे स्कूल में वार भी पढ़ती थी छोटे पे हैना मजा भी आता था तो देखो कैसे इधर साइड में हम लोग को पहाड़ा याद क कि पूरा महाल होता था तो अब पर पंडी जी थे एक बुड़े बुड़े वो हम लोग को गिंती पाड़ा सिखाते थे उसमें एक बीच में खड़ा होता था गोला में चारो तरब बच्चे होते थे 2 दूना चार 2 3 6 कुपते त्य जितना जिला थे थे के तक सुना भड़े लेकिन आपको रटना नहीं चुक्कि आप बड़े हो गए तो देखें आप समझे यह पहाड़ा है दो दूना चार दो त्याइंच्छा दो चौकार दूपंचे दस यह बारह चौदा आप सभी को आता है ना 16 18 20 देखो समझो अगर हमें दो का पहाड़ा तीन में पाड़ना इसका मतलब यह है कि दो का टेबल में आप तीन नंबर तक चलोगे ठीक है दो का टेबल यह मैंने लिखा है एक दो तीन तीन नंबर पर कौन सी गिंती उसको पकड़ कि लाओगे गिर रहा के यहां पर पटक द अब कहें पहाड़ा में तीन बार चल दें तो कौनसी बुराई है मतलब तो ही हुहा न तो चाहे दो का पहाड़ा में तीन बार चलो चाहे तीन के पहाड़ा में दो पार चलो तो यह हो जाएगा छेas वही होगा मूल्टिपल में यही तो एक अच्छी बात हैSON comprende के और धहा लिए अब दोनों हादय से बजाओ पट तो लगेगा बराबर दोनों में ऐसे होता है ठीक है अब देखो तीन का तीन में गुड़ा करो बच्चा यह नो होगा अरे बाड़ा पढ़ना जानते हो ना तीन इकम तीन तीन दूना चे तेंटरिक नो यह और यह दोनों में अंतर है इसमें दो गिंती में एक गिंती से हो रहा है इसमें एक का एक लेकिन यहां यहां खतरनाक चीज है आलाग है थोड़ा सा कैसे यहां पर तीन का दो में किया छे लिख दिया यहां पर बच्चा चार का तीन में करोगे तो बारा आएगा तो इसको मज़ा लेंगे इत्ती चोटी चीज पढ़ा रहा हो इसको कौन पढ़ेगा लेकिन हमें तो पता है ना कि आपके अंदर में कितना दर्द मैथ सिखने के लिए देखो चारतियां बारा ऐसे होगा इसमें का जो लाइस्ट इजिट है ना बच्चा उसको यहां पे लिखोगे बाबू यह टू लेकिन इसका जो एक बच रहा है यह क्या है यह है इसे कहरी मान लो इसको पकड़ लाओ इसके खोपड़ी के उपर लिख दो भूलना नहीं इसको छोड प्रणा नहीं अब 4 आपको आता ओके नहीं आता तो कमेंट करना आपको टेबल की ट्रिक मिल जाएगी टीक है चांद्ना माई 36 होता है थार्टी सेवन हो जाएगा तो यह 37 ठीक है इतना ठीक है ना भाई लेकिन यहाँ पे सारा महाल बदल जाता है चुकि वहाँ पे दोगिंती हो गई मानलो सपोच करो मुझे पहड़ा आता ही नहीं 19 का तो क्या करेंगे समझना नीचे जो छूटरा में दिखा दे रहा हूँ अब आगे देखिए दो अंक वाला कैसे करेंगे ध्यान देना देखो मैं आपको बता दूँ यह यूटूब की तरफ से मिलने माला सीलवार आवाइड है पर ब्यार स्टडी में एक लाक वच्चे से अधिक हो गये तो मिला था आप तो दो लाक से अधिक है है न तो यह जोड़े घटाना नहीं पढ़ाते हैं बहुत कुछ पढ़ाते हैं आप प्रूब देख सकते हो ना चलो आगे देखो यह इतना हो गया यह आप सभी को समझ में आगया मैंने इसको कल्कुलेशन होगारा किया था इसको मिटा देता हूं गंदा लग रहा है अब अब इनको एक एक अंक को पकड़के गुड़ा करते हैं जैसे यहां किये थे तो 9 सते 63 आप सबको पता है नाइन से बंजा 63 यहां का जो तीन है थ्री उसको यहां लाके लिखेंगे यह जो है यह कैरी हो जाएगा ठीक है हाफिल बोलते ना इसको अब समझो 9 सते 63 का 3 हासिल 6 हो गया इसके खोपड़ी पे लाके लिख दो 6 अब 9 का 9 में करोगे 81 होगा तो बच्चा 81 में आप 6 को 8 करोगे तो 87 होगा ठीक है 87 होगा अब ध्यान देना पहले वाला हिसाब मिटाता है जाना नहीं सिम कंफ्यूज हो जाओगी अब 87 का 7 यहां पर आप लिखोगे यह 8 जो है बच्चा रहेगा हां इसके लाके कोपड़ी पर लिख दो इस पर समझो 9 सते 63 का 3 हासिल 6 9 81 6 87 हासिलाया 8 और 9 का पहड़ा फिर 2 में पढ़ोगे 18 और 18 में 8 जोड़ोगे 18 22 26 यह आपका हो गया 9 का मल्टीपल सब में हो गया ठीक है अब देखो मल्टीपल हो गया बच्चा अब इनका जो हासिल वाफिल लिखे थे चुर्की पर इनको मिटा दो नहीं तो यह गड़बड कर देंगे बस इनको उतने देर तक इतना इनका काम है नीचे क्या करते हैं इसको मानलो हमें 19 का पहड़ा नहीं आता तो मैंने 9 का कर लिया अब इस लेक नचा 15 16 86 लेक 224 15 देखो यह सही है कि गलत है इसको ट्राइ करते हैं ठीक है अब बच्चा आप सभी को टेबल आता होगा अगर तो ठीक है अच्छी बात है बाबु अगर नहीं आता तो कोई बात नहीं आप कमेंट करना में बता दूंगा बहुत ही ध्यान से समझो प् फुरसत में सीख रहें चुकि हमें गड़ित पढ़ना है और मैत से भाग के जाना आसान नहीं है कुछ भी करते हो हर मोड पर मैत आपको मिल जाएगी चलो देखो कि 19 सत्य 133 का तीन हासी लाया 13 उन्निस नमईया 171 171 173 जोड ओगे 183 कितना हो जाएगा 181 जोड के देखो भाई तो ये वोगे आपका चाहां चाहां लटारा उन्नीस नमईया 171 171 173 जोड के देखो 184 होगा नहां हां ठीक है तो यह हो गया आपका जो नए चात्र जुड़े है चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो बच्चा तुरंद कर लो बाबू फटा फट चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको इस तरह से बहुत सारे बेसिक वीडियो पीवियर एश्टडी चैनल की प्ले लिस्ट में मिलते रहेंगे उपर लिखे गए जो यह टाइटल थे एवी सीटी में सी तक आपने कल लिए डी वाले पर चलते हैं ध्यान देना डी वाला थुड़ा लंबा पड़ेगा देखिए आप ध्यान देना बहुत ही प्यार से देखना भाग में क्या होगा हाँ जो बच्चे नंबर लेना चाहें का एक परकार की यह भाग होती है जो कि भाग करने प पूरा-पूरा कर जाती चीर जाता है कुछ ना कुछ आता है ना गाले गा striking टू टाइम जाएगा थी टू जा शिक्स यह नंबर चाहे लिखो चाहे लिखो मतलब वही वह सब्ट्रेक करोगे वन आयेगा उसी तरह से अगर इसमें चलने तो फाइफ वह वर जाइए यह फाइफ इसको इसमें सब्ट्रेक करोगे बच्चा वन आएगा उसके बाद क्या र तो फाइब टू जाए टेन इस तरह से इनको सब्ट्रेक करोगे बच्चा जीरो आजाएंगी आपका जो कोईसिए टाएगा यह तो हो गया इस तरह की भागीं तीक है इन्हें जल्दी फे लिकलो फटाफट कलास ज्याद लंबी नहों इस वज़ा से मारी कोशिस होगी जल्द उसके बार चलो आगे बढ़ते नेक्स टाइप आपको बताते हैं अब मेरे यह देखेंगा कि भाग को संब्लों में कैसे ले जाते हैं जैसे कुछ ऐसी भागे होती जिनका शेजपल तो आता लेकिन हम सेशपल नहीं लिखते हैं उनको संबलों में लिखते हैं कैसे देख chemical endangered की कि 15 पंदरह मिंब करना हम सभी जानते हैं कि 2 सतय 14 इसमें जायेगा कितनी बार सेवन बा से बनेंवार ये 14 इसको उसब्रेक करेंगे वान आएगा लेकिन हमें सेge पाल नहीं लिखना हमें क्या करना है तो हम डेसिमल में ले जाते हैं कैसे यहां से समझना यह मैं इसका इस बना रहा हूं इसके अंदर मुझे हल करना उधर अलग है उपर हम डेसिमल बढ़ाते हैं दसमलों फिर नीचे जीरो उतारते हैं एक बात ध्यान रहें किसी भी भाग में एक ही बार दसमलों बढ़ाया जाता फिर बार बार जीरों उतार सकते हो यह भी कि हां दुबारा फिर काम लगए तो फिर सदसमलों बढ़ा थी चार दसमलों बढ़ा दो नहीं ऐसा कभी नहीं होता है तो यहां पर जीरों उतार लिया आप दो का भाग इसमें पांच बार जाएगा तो दो पंचे यह दस तरह से जीरों से इस फल आ गया और इसका जो पहले दो एकम दो जाएगा टू अब इसमें कोई मतलब नहीं जीरो में भाग ले जाने से अब हम जो दीजिट बच रहा है सेवन उसको उतार लेंगे सेवन में टू का भाग कितना टाइम जाएगा आपको पता है कि दो का पहड़ा पढ़ना साथ से जादा नहों साथ के बरा और यह दसमलों में आजाएगा इसका अंसर यह उन परकार की भागे जिनका दसमलों में ले जाने के बाद लाश्ट में सेजपल जीरो आजाता है लेकिन कुछ ऐसी भी भागें जिनको दसमलों में ले जाने के बाद भी कल्लार नहीं होता है वो कभी कटती ही नहीं है यह 18 आएगा इसको गटाएंगे यहां फिर 2 आएगा यह फिर से क्या आगया वही 2 आगया जो उपर था अब उपर हम दसम्लों बढ़ा के हां सुन्न उतारनी की कोशिस करेंगे फिर से हमारा वही 20 बन गया और फिर से यह 6 बार जाएगा अठारा आएगा फिर गटाओंगे 2 अभी अभी मैंने बताया कि हमें फिर से अगर 0 की जरूरत है तो हम फिर से यहां दसम्लों नहीं बढ़ाएंगे हम एक बार दसम्लों बढ़ानी के बाद unlimited time 0 उतार सकते हैं मतलब यह unlimited प्लान है यहां पे 0 हम फिर से अपने फे लिख सकते हैं तो 3 चंग फिर कितना जाएगा 18 इस तरह से घटाएंगे फिर से दुआया हम फिर से यहां जीरो उतार सकते हैं फिर से ले जाएंगे 618 आप देखरें इसके सुभा में कोई बदलाव नहीं हो रहा हमेसा दुआ रहा हमेसा फिर छे बार जाएगा यह भाग बच्चा कभी कटेगा निलाइफ में इन्हें ब पोलते हैं इन्हें बार बार ले जाओगे कितनी बार भी ले जाओगे यह कभी भी खतम नहीं होगा तर्मिनेट नहीं होगा मतलब इसको ले जाते रहो ले जाते रहो ले जाते रहो बढ़ा जाओगे रणका बच्चा आजाएंगे बाबु बच्च करो अब मत करो बहुत क करनो सारी प्रक्रियाव ऐसे ही जाएगी ये तीन तीन होता जाएगा कभी कटेगा नहीं ये एक परकार का भाग हो गया आज आपने जोड़ना गटाना गुड़ा भाग देख लिया भाग में अभी और भी परकार की भाग है आज का मारा जो मुख्य टॉपिक है सुनने के था ठीक चलिए हाँ तो अब हम ये बात करेंगे आज सुनने के प्रगुड गुड इनकी बहुत सारी प्रपरटी है उसी के बारे में डिसकस करेंगे आज का हमारा ही टॉपिक है एक बात चलते चलते याद रखना स्टार्ट करते समय कि भाई जीत की खातिर जुनून चाहि यह आस्मा भी आएगा जमीफर बस आपके इरादों में जीत की गुन चाहिए मैठमेटिक्स नहीं आती है यह कोई सरम की बात नहीं है आप सीखते नहीं हो कोशिस नहीं करते हो यह सरम की बात है समझ रहो नहीं तो कोई भी चीज यह आदमी जब पैदा होता तो बच्पन म बाद ही सीखता है लेकिन फिर भी अगर तुम को कि मुझे नहीं आता मुझे नहीं आता तो फिर भाई कौन मालिक है उसका आफ ही हो ना चलो सुन के गुण में हम सबसे पहले देखेंगे जैसे अगर हम कोई नंबर जोड़ते हैं तो उसमें सुनने आ जाये तो क्या होता है ज इसमें मैंने सुनने जोड़ने को कहा तो क्या होगा जरा बिचार करिए और फिर मुझे बताइए और इकात नंबर हो ले लो बाहिया यह लो 0.35 इसमें भी सुनने जोड़ लो और एक आलक समुदाय से भी ले लो माल लो यक्स में सुनने को जोड़ना है चलो देखो सुनने के यह प्रपर्टी है जीरो की यह प्रपर्टी है गुण है कि अगर उसको किसी भी संख्या में जोड़ा जाए या उसमें कोई भी संख्या जोड़ी जाए तो उनके मान पर कोई फरक नहीं बढ़ता है यह बिल्कुल जेंटल मैन है सीधा साधा कि तब यह जैसे हो तुम ऐसे रहो मैं तुम पर कोई फरक नहीं डालने माला हूं बस मुझे अपने साथ हमें ले लो बस देखो सेबन इसमें जूड़ेगा तो सेबन ही रहेगा 109 यह 109 ही रहेगा यह बच्चा 0.35 वैसे रहेगा यह यक्स का एक्स ही रहेगा याद रखना जीरो को किसी भी संख्या में जोड़ा जानना से उस संख्या के मान पर कोई फ्यक्त नहीं बढ़ता है चाहे वह एक संख्या अकेली हो या उनमें और सहली सहला हो उनके साथ में मतलब आक समझे रहा ना सहली सहला का मतलब देखो यहां से देखो जैसे एक एक जाम पर लेलो प्यारा सा नन्ना सा माल लो दूसरा कि जैसे अगर 35 है प्लस 0 है प्लस 1 प्लस 7 प्लस 0 प्लस 2 इनको जोड़ना है देखिए जो भी यहां पर पूर्ड संख्या है या नेच्रल ऒसका नंबर हैं कि उन सबको जोडेंगे लिकिन सूने को जोड़ने के पकोई पढ़ेगा इनसे को मतलब भी नहीं है यह बिलकुल भॉले बाले हैं बीच में यह बिलकुल बहर बकर्यों कि तरह पढ़े रहेंगे को इपक न ही लेंगा जैसे 35 to 36 36 मतलब 36 में 7 जोड़ों कि और क्या कम फिर से एक बार जोड़ लो बच्छा साथ एक और दो तस और पाइंतीस में दास जोड़ो पैतालिस तो कुल मिलाकी मेरा यह कहने का मतलब है यहां पर दो बार सुनने आया है लेकिन इनका कोई एफेक्ट नहीं है मतलब यह है या नहीं है इनको किनारे पड़े रह दो यार तुम तो उधर साइड में सब छोड़ दे रहे हो लड़के कrijएंगे यहां कुप चुप चाप में क्या हो रहा है चलो इतना हो गया आगे बाद करते हैं यह 0 की प्रपटी हो गई जोड़ने में 0 की प्रपटी घटाने में क्या होती बच्चा वो चीत ध्यान देना ठीक है यह तो जोड में हो गई देखो जैसे जोड में है अगर 0 को किसी भी संख्या में जोड़ा जाए या फिर 0 में कोई संख्या जोड़ी जाए तो उसके मान पे कोई effect नहीं पड़ता है लेकिन घटाने में भी क्या ऐसा होता है देखो घटाने में भी क्या ऐसा होता है मतलब कि किसी भी संख्या से 0 घटाया जाए जिसे मालो मैंने एक संख्या ले लिया हमारे दिमाग में गोंज रहा है 166 इसमें से हमने सुनने को घटाया तो बच्चा आपका अंसर कितना आएगा पता है हमारा अंसर 166 ही आएगा अगर हमने ले लिया 2081 इसमें से सुनना को घटाया तो ये इतना ही आएगा लेकिन एक बात आपको ध्यान रहे यह तो हो गया, इसमें से सुनने घटा न, अगर आप किसी भी संख्या को 0 से घटा आओगे, जैसे 0-127, तब क्या होगा, देखो भया, यह चीज समझे लो, कि यह आपरिभासित है, इंडिफाइंड है, ठीक है, ऐसा ही बोलेंगे इसमें न, मतलब इसको हम कर नहीं सकते हैं, यह पॉसिबल नहीं है, कुछ लोग कहेंगे, माइनस में 127 लिख दो वही आएगा, वो अलग बात है, लेकिन यह अगर मैसमेटिक से रूल से देखें, तो यह पॉसिबल नहीं है, ठीक है, जैसे अगर यह भी ले लो, कि 0 से आप माइनस का 1 घटा हो, तो यह भी क्या है, प बता देना, यानि 0 से किसी नंबर को घटाओगे, तो घटेगा नहीं, वो कम हो गाए नहीं, क्योंकि 0 का मतलत भाई, कुछ होता ही नहीं, 0 का मतलत तो कुछ होता ही नहीं है, तो यह हो गया, इसका प्रगुण इतना, अगर आपके मन में कोई सवाल है, तो आप कमेंट करिय या आपको जबाब मिलेगा उसका, ठीक है ना, बिल्कुल नहीं संग कुछ कमेंट करना बच्चा, बिल्कुल टैंसा नहीं लिए ना, सरम नहीं लगनी चाहिए, सुने हो कि नहीं, जे करे सरम होके फूटे गारम, अब मतलब मेरा यहाँ, सरम का ततर पर है, इस मैस्मेटिक क्या पर गुड़ है, इनकी किअपर परपर्टी है, देखो यहाँ, पर समझो, अगर किसी भी संख्या का जीरो में गुड़ा किया जाए, या फिर किसी भी सवाल में अगर जीरो आ जाए, तो फिर आखिर होता क्या है, समझीए, जैसे अगर मान लो, कि मैंने 35 इस में सुनन यह कहता कि भईया अगर मुझसे टकराओगे गुड़ा में तो मैं तुमको बरबाद कर दूँगा, तोड डालूँगा, माट डालूँगा मतलब मैं अपने जैसा तुमको बना लूँगा यानि जीरो का क्या होगा ये? जीरो हो जाएगा ये भी जीरो हो जाएगा मतलब ये समझ लो कि अगर एक आवारा टाइप का लड़का या लड़की है वही दोनों आवारा होते लड़का या लड़की हो आप लोगों ने देखा भी होगा, है न? तो उसके साथ संगती अगर कोई अच्छा लड़का या लड़की का लेती है तो यह तो कम संभावना है कि वो अच्छा हो जाए लेकिन जो अच्छा है वो भी उसकी तरह हो जाएगा यह ज़्यादा पॉस्बिल्टी होती है तो वही यहाँ पर होता है ठीक है? समझ गए ना? अब देखो यह हो गया भी कोई अगर होगा तो बुरा नहीं मनना मतलब समझ रहा ना? यह लो चलो जो होगा बता देना कि हाँ मैं हूँ इन में क्या होगा? देखो इसमें बीच में गुसेड़ गुसेड़ के जीरो यहाँ गुसाया गया है मतलब नंबर और अलग अलग भी है लेकिन जीरो इसके बीच में छूपा है तो यह सब का गुड़ा करोगे तो आप कहोगे भाई यह तिन दूना अच्छा दूना किता होगा? च्छे सब्टे 42 होगा लेकिन एक सुन बीच में आजाने के बाद क्या होगे? सब को बरबाद कर देगा कहते हैं ना कि एक मचली पूरे तालाप को खराब कर देती है संगती का बहुत बढ़ा एफिक्ट बढ़ता है संगे सकती होती है लेकिन वो संग जो है वो अच्छे लोगों का अच्छे टाइप का होना चाहिए ऐसे लोगों का होना चाहिए जिनके चारो तरह पॉजिटिव बातें मन रहाती हो कि तुम कहो भाईया मुझे यह काम करना बोले हमे कर लेगा तुम कोई दिक्कत नहीं है ऐसे लोग नहीं कि अगर तुम बोलो मुझे आई-एस बनना बोले रहे आई-एस तो बड़े लोग बनते हैं तुम कैसे आई-एस बनेगा तो फिर इन लोगों का साथ छोड़ दीजिए नहीं तो यह आप अगर उपर जाओगे ना तो आपको उपर नहीं ढखे लेंगे पकड़ के लटकेंगे कि बेटा नहीं ची आजा तुम उपर मत जाओ ठीक है तो जिन लोगों की दिमाग में और दिल में हमेशा निगेटिव बाते होती उनसे दूर रहिए और हाँ कोई भी काम दुनिया में असंबो नहीं होता है ये बात याद रखना कुछ भी चाहते हो आपनी लाइफ में आप उसे कर सकते हो लेकिन उसके लिए पहले सोचना और फिर काम भी करना ये नहीं की बैटके सिर्फ सफने देखो हावाओ में ठीक ना चलिए ये हो गया आपका गुड़ा का परगुन जिसमें आपने सीखा कि किसी भी नंबर में जब हम जीरो का मल्टिपल करते हैं बच्चा तो क्या होता है सब जीरो हो जाता है सुनने हो जाता है यह बाते मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि इसमें बहुत से हातास निरास बच्चे होते हैं जो मैद सीखते हैं मतलब उन्हें लगता है कि नहीं मुझे अब कुछ नहीं आएगा मैं तो बरबाद हो गया अरे आर सीखने के कोई उमर नहीं होती है आपको बता दें कि PVR study में आल इंडिया के बहुत सारे इस्टूडेंट है जिसमें इस्टूडेंट के मम्मी पापा पढ़ते हैं जब कोई नौकरी के लिए ने पढ़ रहे हैं सिर्प जिंदगी के लिए पढ़ रहे हैं कि बही आलु धनिया खरिदने जाएंगे मांगा ही बढ़ यह इसमें क्या किया जीरो का भाग किया और अगर मालो मैंने जीरो में भाग किया किस से मालो मैंने 45 ले लिया चलो अब देखो दोनों में अंतर होगा बच्चा इसका जो आंसर होगा बबू वह अनंत होगा इन्फाइनाइट होगा लेकिन इसका जो आंसर होगा वो का होग जीरो होगा देखो क्यों ओभी बात मैं आपको बता दे रहा हूं यह याद रखना कहीं कहीं लोग जाते हैं देखो इनको कुछ अलग धंग से भी देख लो जैसे जीरो बटा वन यह बच्चा क्या होंगी जीरो होंगी लेकिन वन बटा जीरो यह हमेशा इंफाइनाइट होंगी कहने का यह मतलब कि अगर नीचे जीरो आ जाए तो फिर जान लो कि अभी पार नहीं लगने वा भाग करने में चलो मैं एक एक्जामपल दिखाता हूं यह ले लो 49 वाला ठीक ना भाया खाना पीना खाके वेटे हो ना दिन चार दिन तक भाग करेंगे इसको हम खतम नहीं होगा फिर भी यह देखो कैसे समझने की कोसिस करना अगर गड़ित नहीं आती तो कलास बीच में छोड़ के भागना यह कुछ होने वाल नहीं है अभी नंबर भी दिखाऊंगा लाश्ट में चैटिंग भी कर सकते हो आप हमसे बात भी कर सकते हो कलास से संबंधिद लेकिन और कोई नहीं चलो अब देखो अगर हमें 0 से भाग करना है 39 में सुनने से न आपको पता है कि यहां पर हम भाग करने का मतलब हमारा यह होता है कि 0 में किसी ऐसी संख्या से गुड़ा करें जो 3 के बराबर आजाए या फिर 3 के थोड़ा उससे कम रहें तो हम यह जानते हैं कि चाहे इसमें 180 बार भाग कर दें चाहे 300 बार चाहे 9 बार कर दें फैजीरो देखो भाग का मतलब एक्षुली होता क्या है समझे लो जैसे अगर मानलो कि हमें 15 है ना यहां पर हमें 3 का भाग करना है तो उपर पांच बाल ले जाके 15 लिखते हैं तो क्या यह 15 हावा में ओड़के थोड़ी आ जाता है यह 15 कैसे आता पता है बच्चा हम इसका इसमें गुड़ा करते हैं ठीक है तीन का पांच में किये तो यह पंदरा आता है यहां लाके छाप देते हैं वजसे अगर हम नौ बार ले जाएंगे तो तीन का जीर नौ में गुड़ा करेंगे तो बहिया अभी अभी आप पढ़े हो गुड़ा वाले में कि किसी भी संक्या में अगर जीरो का गुड़ा करें तो सब बरबाद हो जाता है सब सुनने हो जाता है तो यार चाहे आठ बार ले जाएगा तो कोई मतलब है नहीं चाहे इतनी बार ले जाओ ठीक है तो चलो अब समझो मतलब की पूरी कहानी यह है कि यहां 0 हो जाएगा घटाओगे फिर 3 आ जाएगा अब किसी के मन में चुल पर ही है कि नहीं हम 9 बार नहीं हम 20 बार ले जाएगे तो 20 बार ले जाओ कोई मतलब नहीं 20 बाल ले जाने से भी ठीक है यहां 8 बाल ले जाओ माल लो तब भी यहां जीरो आएगा गटाओगे तो क्या होगा यह फिर वही आएगा मतलब की कुछ भी कर लो आप अभी यह 3 से ही नहीं निपट पाओगे नौ का तो नंबर ही नहीं आएगा किसी के मन में कर रह नहीं जादा ले जाए रहो तुम एक के बाल ले जाओ तब भी यह जीरो आएगा यसी लिए कहते हैं कि यह कभी खताम नहीं होगा अनंत आएगा कभी खताम ही नहीं होगा इस पर कोई इसका solution नहीं निकलेगा ठीक है तो यह क्या होगा infinite होगा अनंत होगा इसके अलावा जो दूसरा बाला है उसमें क्या होता है बच्चा उसमें 0 हो जाता है क्यों जैसे देखो अगर 0 को 49 से भाग करना है मतलब की देखो अच्छे से समझो यह मैं मिटा दे रहा हूँ इसका काम खतम हो गया अगर आपने नहीं लिखा था तो वीडियो को पीछे करके आप इसे पटा पट लिख लो हाँ चलो आप समझो अगर हमें 39 का भाग करना है 0 में हमें क्या करना है किसी एक ऐसी गिंती से भाग करना जिससे 0 आ जाए बहुत आसान है हम जानते है 0 लाने के लिए 0 का भाग करेंगे 0 का गुड़ा करेंगे अगर हम उपर 0 बाल ले जाएंगे तो यह खटाग दे इसमें 0 से गुड़ा हो जाएगा यह कहेगा बच्चा तुम्हारा काम खतम हो गया अब तुम 0 के बराबर हो गया बस हो गया बात खतम अब यह ने करना कि हाँ घटालो फिर से 0 ले आओ फिर ले जाते रहो मतलब उसके बराबर हो गया वो खतम हो ठीक है तो इस तरह से यह क्या होता बच्चा यह zero होता बबू लेकिन यह क्या होता यह अनंत होता है यह थी zero के property और हाँ चलते चलते आपको एक बात बता दे अगर आप मेत सीखना चाहते हैं बाई दिल से सीखना चाहते हैं कोई भी चीज लोग जो है कई तरह से करते हैं देखो पढ़ाई कई तरह की होती है कुछ लोग तो पढ़ाई इसलिए करते हैं कि उनकी मम्मी पापा चाहते हैं को पढ़ ले हां कुछ लोग इसलिए करते हैं कि उनका होने वाला या होनी वाली चाहती है कि वह या पढ़ ले ह हाहerson क西 लोग इसलिए करते हैं कि उनकी चाहत होती उनकी अर्मान होते हैं उनके खाईसे हो होती है कि आम मुझे पढ़ना पढ़के कुछ करना है तो और भी बहुतसारी गेजन होते हैं तो देखो जहां चाह वहां राह, तो अगर आपकी चाहत अपने दिल से है, किसी को दिखाने या किसी के लिए नहीं है, तो फिर आप महत सीख सकते हैं, और वो गारंटी हम लेते हैं, पूरे 100% गारंटी के साथ आपको महत सीखाएंगे, भाज्य भाजक और भागफल सेस्फल, इसको इं अभी दिखाएंगे एक्जामपल, जैसे किसी संख्याओं में जब जीरो आजाते हैं, उनका मल्टीपल कैसे करते हैं, विन यानि की फ्रेक्शन का छोटा बड़ा कैसे विन पहचानेंगे, ये सब कुछ पढ़ेंगे, लेकिन कलास को पूरा देखना, भाई जादा देर नह भाग के मत जाना बीच में नहीं मजा नहीं आएगी, तो सबसे पहले हम बात करेंगे भाज, भाजक और भागफल की, देखिए, हम लोग भाग करते हैं, तो भाग में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, आती ही ना भाया, जैसे देखो ये, मैंने मानलो भाग कर दिया, चलो होता है, भाग फल, यही हमारा मुख के उत्तर होता है, अगर भाग करें तो, इसे इंगलिस में कोईसियंट बोलते हैं, ठीक है, कोईसियंट बोलते हैं, यह होता है, इसे इंगलिस में रिमाइंडर बोलते हैं, ठीक है, यह होता है भाजक, यह चीज आपके लिए बहुत ही क्या बोलते हैं भाज जे डिवीडी एंड होता है ये चीजे समझ में आई ये कहां पर काम करेंगी अभी मैं आपको बताऊंगा अगर कोई भाग आपको दी जाए तो आप उसको देख के बताएंगे उसमें रिमेंडर कितना आएगा और हां कोई भाग अगर किसी ने लगाया है किसी बच्चे ने वो सही लगाया कि गलत लगाया है इसका अंसर चेक करने में भी ये मदद गार है उसके लिए क्या है देखो बच्चा उसके लिए यह है एक फर्मूला होता है वो का होता है यहां पर देखो भाज बराबर होता है भाजक गुड़े भागफल भाज बराबर होता है भाजक गुड़े भागफल धनसेस फल यहां पर देखो भाज बराबर होता है भाजक गुड़ा भागफ ध्यान से देखना और धनसेस यह होता है ठीक है यह चीजें आप समझो भाजजे क्या है हाँ पर समझे अभी अभी मैंने ऊपर लिखा हुआ है भाजजे क्या है भाजजे देखो बाबू उपर साइड आपको दिख रहा है मैंने लिख के रखा है बाजजे इसमें 13 है यह देखोगे ते तेरा बराबर तेरा आ रहा है बोलो आ रहा की नहीं दोनों बराबर आ रहा है इसका मतलब यह हमारी भाग सही है अभी देखो मैं कहीं गलती करके भी आपको दिखा दूँगा दोनों बराबर नहीं आएगा अगर गलती करेंगे तो यह दोनों बराबर कभी भी नहीं होगा हाँ इस कलास को पूरा देखना मैं एक बार फिर से बोल रहा हूं जाना नहीं बीच में छोड़के जिससे की जीजें आपको समझ में आए देखे इसको मैं सिद्ध करके दिखाता हूं यह कैसे काम करता है देखो भईये यहां पर भाज यह कितना है 29 है यह 31 रख लान तो भाजक यहाँ पर साथ है भाग फल यहां पर चार है सिर्वा लवजण पर दो है इस तरह से अगर हैं पर वीक्रों तो 7 4 28 दो 30 देखो दोनों बराबर आया नहीं बराबर या यह भाग इसका मतलब गलत है यह दोनों बराबर नहीं आप देखो गलत कहां है सीदा- पर क्या आएगा बच्चा वन आएगा सेसफल तो आप यहां पे दो नहीं बलकी लिखो गे तो साथ चोक ठाई से कितना हो जाएगा यह और इस तरह से यह दोनों क्या हो जाएंगे बराबर जाएंगे चीजें आपको समझ में आ रही कि नहीं आएंगी अभी इसमें हमें देखना है सुन्ने पद का गुड़ा इसकी आगे तो इसमें हम डिसकर्फ नहीं करेंगे जो पढ़ रहे हैं भाज भाजक के बारे में लेकिन हां कुछ कुष्चन आपको जरूर करवा देंगे ध्यान दीजिए यहां पर आपके सामने तीन सवाल आ गए अब इनका आपक चलो देखो मैं बता दूँ बच्चा अगर आप 47 में 8 का बाग करोगे तो 845 आठ 46 जादा हो जाएगा पांच बार जाएगा तो 40 आएगा मतलब साथ आएगा इसका अंसर कितना होगा यह कुष्टन मार्क मैंने लगा था इसका अंसर होगा साथ आएगा उस तरह से इसमें क कितना आएगा इसमें कितना आएगा आप मुझे कमेंट करके बताओगे उसकी बाद फिरम आगे बढ़ेंगे इस तरह के और भी सवाल आप खुद से बनाके करना घर पे कोसिस करना अब जो यह सवाल दिख रहें इनका जवाब आप लोग मुझे बताओगे चलो जल्दी फ चलिए देखिए अब हम दूसरा इस्टम पर बात करेंगे उ LAUGHTER कि आप यह जान लो कि किसी संक्रा में सुनने का घुड़ा करने पर हैं से यह हैं इनको भी अगर आप करोगे तो सुनने हो जाएंगे क्यों क्योंकि इसको भाग करो तो जीरो होगा फाइनल में जीरो हो जाएगा इनको आप जोड़ घटा के चाहिए इतना दिमाग पका लो कोई मतलब नहीं होने आला है क्योंकि लाइश्ट में 0 से गुड़ा होगा तो यह सब 0 ही हो जाएगा यहां पर हमें यह समझ में आ रहा है कि अगर किसी भी परकार के कुईस्टन में आपको 0 का मल्टीपल मिल गया बीच में कहीं तो सब 0 हो जाएगा हां लेकिन ऐसा कभी-कभी नहीं होता है कब देखो कैसे यह तो 0 हो गया ठीक है आप कोगे यहां तो हो गया यहां तो हो गया ठीक है लेकिन कोई ऐसा भी कुष्टन बन जाते हैं जहां पर 0 नहीं होता है अब आप कोगे वह कैसे जब उसमें दो पार्ट हो मतलब कुष्टन में कई भाग हो और भाग कैस से होते हैं अलग-अलग जहां से जोड़ घटाना का चिन लगता वहीं से अलग-अलग माने जाते हैं देखो कैसे जैसे मानलो तीन बटा साथ है और धन यह है बच्चा आपका पांच बटा नो और धन साथ बटा दो और यहां पर जीरो का गुड़ा हो रहा है तो ऐसी स्थिति में इसका उत्तर पूरी तरफे जीरो नहीं होगा वो क्यों नहीं होगा वो इफ लिए नहीं होगा कि इनको गुड़ा करोंगे तो जीरो दो कि अब बईया अगर सुनने को इसमें जोड़ेंगे तो सुननने नहीं होगा यह तीन बटा उस Vallahi होगा कि बात्त आप समझ रहे हो की यानि कि कि किसी भी संक्या में जीरो का गुड़ा करने पर जीरो तो हो जाता है लेकिन अगर ऐसी इस्तिती बन जाए कि एक पदालग हो कहीं यहां पे प्लस हो या माइनस हो तब जीरो नहीं होगा फिर वही आजाएगा जो रहेगा समझ गए ना लिख लो फटा फटा अगर मैत नहीं आती तो कलास को पूरा देखना और अभी मैं आपको नंबर भी दूँगा लाइश्ट में उसको नोट कर लेना अगर आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे तो आपको पक्का मैथमेटिक्स आएगी अगला जो है हमारे टॉपिक वो नया है उसका नाम है भिन देखो भईये यह भिन क्या होता बाबू भिन एक परकार से किसी एक संपूर्ण भाग को अगर उसका कोई छोटा हिस्सा दिखाया जाए तो उसी को एक बारकार से भिन कहा जाता है मतलब ऐसे हम कहें कि किसी भी वस्तु के किसी थोड़ से भाग को दिखाने के लिए भिन का परियोग के जाता है यानि कि जिस गिंती का परियोग के जाता है उसे भिन कहते हैं इसका उदारन से समझोगे तो बेतर होगा यह एक खेत है ठीक है इस खेत का मालिक कौन है रमेश है आप समझना एक जामपल रमेश के तीन बच्चे हैं जिसमें मोहन, रभी और प्रियंका आप कहोगे प्रियंका को कहा से हिस्सा मिलडा लड़कियों को तो मिलता ही नहीं है भाई यह जमाना बदल गया है अब इस खेत के तीन हिस्सेदार होगे नए रमेश, यह मोहन, रभी और प्रियंका अब अगर आप से यहां से हम पूछें कि यह खेत तो मालो पूरा एक खेत था ठीक है इसमें से प्रियंका का कितना हिस्सा होगा तो उसको जो हम गिंती लिखेंगे वो भिन नकालाती है यह पूरा खेत कितना है एक है न कितना है भीया एक है इसके हिस्सेदार कितना है तीन है न तो प्रियंका का हिस्सा एक बटा तीन होगा आप समझ गए न प्रियंका का हिस्सा कितना होगा एक बटा तीन और इसका हिस्से को दिखाने के लिए गिंति का परयोग किया है वही भी निकाला थीये फी तरह से बच्चा अगर इसका बात करें तो रभी का कितना हिस्सा होगा? पर रभी का भी एक कही इस्सा होगा ना सबending से तो एक कही मिचा वहाधी होगा इस इसका क्या मिलेगा एक का मतलब पूरा समुच्चा मतलब जीता था यह पूरा भोलो हैना सही मतलब अगर ऐसे ले लो खेथ है या एक रोटी है या कोई चीज तो उसके तीन पार्ट किये जाएंगे तो सब को परतेक को एक बटा तीन, एक बटा तीन हिस्सा मिलेगा आप समझ गे ना? हाँ, एक बात है हाँ फे और समझ लो जैसे ये मान लो, कि ये कहते हैं भाईया प्रियंका और रभी की भाई भाई हम एक केम रहेंगे भाई मोहान को अलग कर दो बस, इनको अलग हिस्सा दे दोहों हम दोनों एक केम चला लेंगे काम, अभी दोनों एक में हो गए, अब इनका केद तो बड़ा हो गया, हाँ आँ? अब अगर कहा जाए, कि रभी और प्रियंका का कुल कितना इस ये रभी और प्रियंका ना तो दो बटा तीन यानि रभी और प्रियंका का दोनों मिला करके हिस्सा कितना हो गया दो बटा थीन हो गया पात समझ में आई न तो यही भिन का लाती है इसके बाद इसमें हम देखेंगे छोटी और बड़ी भिन भिन का जोड़ गटाना गुड़बाग यह तरी चीजह ह है जो किसी पूर्ल संक्या या वस्तू के एक भाग को दिखाती है अब इसे आप थोड़ा डीटियल में समझना इसके लिए आप मुझे थोड़ा फर टाइम देना पांच मिनिट का चलिए देखिए मैं आपको बताता हूँ जैसे मानलो कि एक एक खरबूज है तरबूज है कुछ भी मानलो एक अमरूद मानलो अब मानलो कि मैंने क्या किया इसके ऐसे पार्ट कर दिये कितने पार्ट कर दिये तीन पार्ट कर दिये भाई आप भी को एक अमरूद ले लेना संत्रा ले लेना उसको काटना तीन पार्ट म ठीक है अब अगर मैं कहूं कि इसमें से ये इतना भाग पूजा का है किसका है ये पूजा का है पूजा मतलब भगवान को चढ़ाने के लिए नहीं पूजा को खाने के लिए कोई पूजा नाम है और ये इतना क्या है ये मोहित का है इतना भाग किसका है मोहित का है तो अगर क आप्ट किये तो आप कैसे लिखोगे उन्हें भिन्न के रूप में देखो समझो टोटल 3 पार्ट इनके हुए थे तो नीचे आप 3 लिखोगे तीन मेंसे पूजा को कितना मिला था एकवटा था यानि एक वट तीन भा किसको मिला है ये पूजा को मिला है समझ रहे हो ना और ये उसका भाई है रभी मान लो चलो और ये है सोहन अब यहां से आपको क्या मिला एक बटातीन ये क्या है एक भिन है लेकिन ये भिन क्या दिखा रही ये दिखा रही कि एक अमरूद है जिसका एक बटातीन भाग पूजा को खाने को मिला है बिन क्या एक परकार की संख्या है लेकिन यह क्या दिखाती है एक बटातीन यह दिखा रहा है कि यह किसी का एक छोटा सा भाग है किसका भाग है यह पता है आपको अरे यही का भाग है पूरा का अच्छा एक इक बात बताओ, एक बटा-3 तो आपने निकाल लिया। बाकी टोटल बचा कितना है इसमें? एक यह बचा, एक यह अगर दोनों को गिनो जो गए तो दूवãy वटा-3 निकीर में बटा-3 जोड़ो तो आप यहां देखो कितना हो जाएगा? तीन बटा तीन ना मतलब एक आएगा इसका मतलब सही है एक आगया मतलब पूरा पूरा हो गया ना भईया यह ठीक है यानि एक बटा तीन भाग किसको मिला पूजा को मिला है बाकी का दो बटा तीन भाग इसके दोनों भाईयों को मिला है और अगर हम सब को जोड़ देंगे बन जाएगा फिर से समूच्चा बन जाएगा एक और नोस समझ मेरिजनगा दूरत है अगर मिल जाएगे ने तो आपना जादा खाती हूए तो अलक खाओ हमारे भे नी कहो यह दोनों भाई एक में हो गए अब देखो क्या होगा कि अब इन डोनों को मिल पिल रभी की ते हैं और पूजा कॉल कि अन्सेटें अलक होगा भी और पूजा इन ने कहा नहीं, हम भाई भाई ने कम खाएंगे इस हो आना को अलग कर दो बहुत दुश्ट है यह अलग खाएगा अब यह दोनों अगर एक में हो गए तो क्या कितना भाग पाएंगे यह दोनों मिला करके कितना पाएंगे दो बटा तीन मतलब आपको समझ में आए न यही भिन नकालाती है यही क्या होता फ्रेक्शन होता है दो बटा तीन में एक बटा तीन जोड़ोगे तो ही आ जाएगा और कुछ लोगों को यह लग रहा होगा कि अगर यह सब अलग अलग ले ले लें तो का पूरा नहीं होगा तब भी वही होगा देखो कैसे अगर तीनों को अलग अलग भाग कर दो तो सबको एक बटा तीन मिलेगा सबको एक बटा तीन एक बटा तीन मिलेगा न मिलेगा na भाया तो एक बटा तीन को एक बटा तीन और एक बटा तीन जोड़ो फाइनल में तीन पर की आएगा बराबर एक आएगा कितना आएगा वन तब भी हाएगा लिख लो उसको फटा फट लिख लो और उसके बाद आप बातो को समझ गया होंगा जल्दी करो आगे बढ़ें इनको आप लिख लीजिए एक बात आपको बता दें भीया आप लोग क्लास को सेयर नहीं करता यार मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता इतना रात में मैं काफी मेहनत करता हूं लेकिन आप लोग कुछ समझते ही नहीं हो जो नए चात्र जु लिए टेमपरोरी में इसमाल एंड लॉंग फ्रेक्शन अगर मैं गिंती में आप से पूछूँ कि यह बताओ चार और नौ में कौन बढ़ा है तो आप कोओगे सिंपल सी बात है भीया नौ बढ़ा है चार चोटा है लेकिन अगर मैंने आप से फ्रेक्शन में पूछ लिया इनमें कौन बढ़ा है कौन चोटा है तो आपके लिए थोड़ी हैरानी हो सकती है न लेकिन मैं इसको आपको बहुत ही इजी बे बता दूंगा आपकभी लाइफ में बूलोगे नहीं चाहा करके भी नहीं पूला पाओगी है ना बुलाना सकोगे तुमां में бол कर भी मतलब कुछिश्चन को देखो आगी कैसे जैसे तीन बटर पांच ईक बटर पांच है इसको आईसे मानोhin हीाच Чер ओक हो कि ए कि यह तेन बटर पांच का मतलब यह है कि तीन चौकलेट है पांच खाने वाले हैं ठीक है फ्रेंड लोग है आपके इसका मतलब यह है कि एक आपको फ्रेंड भी है उसके पास एक ही चौकलेट है और खाने वाले पांच सैतान हाजिर है मतलब आपको यहां पर यह समझना है कि किसके हिस्से में जादा जादा लोगों क है by simple सी बात है chocolate थीन है खाने वाले 5 हैं यहां पर एक चॉकवलेट में bol ऐने ज्यादा इसमें मिलेगा नी इसे ज्यादा मिलेगा ना तो आप कह सकते हो यह बड़ा इससे आप ऐसे सकते हो three upon five is greater than 15 अर्भी इसको तो आराहमसे कंपेर कर लोगे फिर कहो फिर इस तो बहुत आसान है, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, हाँ देखो कैसे, इसमें साथ बटनों है, इसमें नव बटनों है, इसका मतलब है, कि इसमें साथ चॉकलेट में नव खाने वाले हैं, और इसमें नव में नव लोग खाने वाले हैं, मतलब सबको एक ए मिल जाएगा यह नहीं मिलेगा मतलब कौन सा बड़ा है यह बड़ा है लेकिन ये तो ठीक था यहां तक तो ठीक था मुसीबत तब आती है जब इन भिन्नों के हर भी अलग-अलग हूं तब क्या करोगे तब क्या करोगे वह तुम्हें आपको लेकिन अभी नहीं बताओंगा साथ बटा यहाँ पर चार है यहाँ पर साथ बटा तीन है उपर की गिंती बराबर है नीचे की अलग अलग है तो कैसे समझोगे देखो इसको ऐसे समझ लो इसमें साथ चॉकलेट है खाने वाले चार है इसमें भी साथ ही चॉकलेट है खाने वाले तीन है तो जादा जादा किसमें मिलेगा भई या खाने वाला माल तो सब में बराबर बराबर है इसमें साथ है खाने वाले चार है इसमें भी साथ है खाने वाले तीन ही है तो यानि ये क्या है बड़ा है इसमें भी आप अनुमान लगा लोगे यानि अगर हर हर इजी है है ना इस तरह से जो भी भिनने अगर हर बराबर है अंस बराबर है तो आप लोगों नहीं कर सकते हो कौन बड़ा कौन चोटा है इनके कुछ एक्जांपल में आपको दिखा दे रहा हूं उनको देख लीजिए अगर आप इस वीडियो को यूटूब पे डेमो के रू नहीं कमेंट करोगे तो फिर हम नहीं जिम्मेदार है आपको आया ना आये इसमें कौन बड़ा है दोनों में इसमें दोनों में कौन बड़ा है और इसमें दोनों में कौन बड़ा है सभी का जबाब देना फ्रेक्शन का टाइप हम लोग पढ़ेंगे टाइफ आप फ्रेक् इसका फिंछ का अंस बड़ा हो और हर छोता हो। यह उल्टा हो गए इसका है अनुचित का घिक है अनुचित भिन्न या improper fraction जिस भिन्न का अंस मतलब नीचे की गिन्ती छोटी हो उपर वाली बड़ी हो वो अनुचित भिन्न या improper fraction का लाएगी ये दोनों में अंतर है कि नहीं बच्चा ये ये तो ठीक है इसमें तो कोई दिक्कत नहीं नीचे की गिन्ती बड़ी है यहां पर उपर वाली गिन्ती बड़ी होना चाहिए ये ऐसा होना चाहिए ठीक है कोई दिक्कत नहीं चलो ये हो गया ये क्या है ये अनुचित भिन्न है इंप्रापर फ्रेक्शन है यानि कि उपर का गिंती जो है जिसे अंस बोलते हैं हम लोग इंगलिस में डेनुमिनेटर बोलते हैं वो ग्रेटर देन होनी चाहिए इसको अगर आप चाहो तो ऐसे भी तो लिख सकते हो ना 191 इस ग्रेटर देन 37 यह कंडिशन होनी चाहिए तब अनुचित भिन या फिर इंप्रापर फ्रेक्शन बनेगी समझ गए जबकि इसका जैस्ट उल्टा होता पडोसी भाई 36 का अंकड़ा वाला यह इसमें नीचे का गिंती जो है वो बड़ी होती उपर की छोटी होती इसमें अब यह बैने पढ़ाया था लाइक औंड लाइक फ्रेक्शन पढ़ाया था न इस टंप अदन नहीं था तो सम बीन का मतलब यह है जैसे मैंने आपको पहले भी पढ़ा चुका हूँ मतलब ऐसी दो भिन्ने जिनके हर एक समान हो मतलब उनके डेनोमिनेटर इक्वल हो वो सम भिन्ने का लाती है बच्चा जैसे एक्जामपल देख लो कहां गया कोई है इसमें सम भिन्ने का कोई एक्जामपल है नहीं है है कोई नहीं है देखो नीचे की गि ठीक है समझ रहे ना तो यह क्या होगी सम्हें नहोंगी क्या होगी यह न होगी इसके आपो जीद अगर चले ह cannabis संग होगे- हां इक्वल हो सकते हैं लेकिन हर कभी अग एक जीना यह फिर लाइगி कलास को पूरा इंड तक देख हें इन्रे सा्वर STEM करें मिदी तिए गड़ेस सीखें पूरे गारंटी के साथ कोई सवाल है कोई बात है जो दिल में पढ़ाई वली कह सकते हो इस नंमबर फे फेर्शन करके वक Gef करके आगे देखो अगला है मिस्र भिन मिस्र भिन या फिर इसे मिस्रित भिन बोलते हैं मिक्स्ट फ्रेक्शन वैसे मिस्र तो थोड़ा सा अलग लग रहा ना मिस्रित ठीक है क्या होता बच्चा मिस्रित भिन जिसे इंगलिस में मिक्स्ट फ्रेक्शन बोलते हैं इसके नाम सही लग रहा है इसम है क transf Rzen कि इसमें दो भिनों को आपस मिला के मिक्चर कर देते हैं संकरन संकरण करवा देते हैं जैसे अभी देखते थे पहले देषी जाती के जानवार आता है कि देशी इनसान भी होते थे देशी फसले होती देशու अंध् wood क्या है अब तुम लोग सोचो कि क्या मिला क्या इसमें बच्चा ये जो तीन है ना ये को क्या है ये कौन सी संख्या कहेंगे इसे हम ये एक पूर्ड संख्या है और ये जो एक बटा पांच है एक भिन है ये पूर्ड संख्या नहीं है ये अपूर्ड संख्या है समझ गए ना या फिर ऐसे बोलो यह क्या है पुडांGS या पुडांक है और इस तरह से यह क्या हो गई दो लोगने एक मिल जाते ही तो मिफरित विन्न या फिर mixed fraction बनती है यह कब बनती है जब ऐसी condition होती तब मतलब जब हर छोटा अंस बड़ा होता है तो mixed fraction का जनाम होता इसमें से यह आप समझ गए, नीचे है एक equivalent fraction क्या है? equivalent fraction अब यह equivalent fraction कौन से जानवर का नाम है? यह भी देख लो ध्यान से इसमें कौन सी बड़ी मुसीबत है? चलो प्यार से देखो बच्चा यह जो है ना equivalent मतलब समानता का अधिकार आपने सुना था? हा? सुना था ना? कि भाईया इस देश में रहने वाले हर एक बगति को क्या होगा? समानता का अधिकार मिलेगा ना? कि किसी भी इस्तरी पूरूशिया जाति धर्म की आधार पर कोई भी सरकारी संस्थान में उनके साथ दो तरह का बैवार नहीं होगा ना रहेंगे सरकारी संस्थान ना होगा बैवार आजकल की हमारी सरकार की यह चंडिशन है कि जैसे कोई एक भिन है तीन बटा मालो 17 इसमें किसी एक निश्चित संख्या से गुड़ा कर दें या भाग कर दें एक निश्चित संख्या से बराबरी का मामला होना चीज जैसे आपने देखा होगा जब हम लोग छोटे थे तो मम्मी पापा लोग कहीं जाते थे अगर बाह जायेंगे कट मर जायेंगे अब यह का जाएगा तो मार नहीं मतलब कि इसमें कि इसमेंसे से गुड़ा करेंगे डोनों में करेंगे उपर और नीचे दोनों में तो चार का 3 में गुड़ा करोगे बच्चा तो 12 हो जाएगा और artists में गुड़ा करोगे तो 17 ऑफट्रा चुपोंका 42 17 вып गञे कि नहीं है ऐसे कर लो कि मुझे लग रही गलत है क्या चार सते 28, 17.68 होता है यार, जती करवा दिये न, टेबल आता है कि नहीं, नहीं आता कमेंट करना, टेबल के ट्रीक आपको बता दिये जाएगा, ठीक है, ऐसे भी कर सकते हो, चार सते 28, और 4.1, 4.2, 6, देखो समझो, मतलब की बात समझते चलो, ये वीडियो हमारी कोशिस होग रखें और टाइम पे कलास में जरूर आ जाया करें, कोई परकार की इंक्वारी ये तो उपर नंबर दिया गया, उस पर संपर करना, आगे देखो इनकी पूरी कहानी समझो, अभी तो पूरी बात हुई ही नहीं, यहां पर समझो, अगर हम पूछें, कि बच्चा सतरा, तीन बटा सतरा का जो तुल्ले भिन है, बारा बटा 68 होगी, यह थोड़ा बड़ा हो गया, कहोगे यह तो पल्ले नहीं पड़ रहा है, मत टेंसान लो, बने रहो हमारे साथ, जाना मत, देखो, अगर मैं कहूँगी कि एक बटा तीन का इक्वालियंट फ्रेक्शन बताओ, बच् करके भी तुम बना सकते हो, यह लो, आठ बटा, यहां पर बारा, इनको हमें क्या करना है, तुल्ल भिन बनाना है, तो बच्चा इनको भाग दे दो, एक निश्ची संख्या से, चलो देखो, समझो, कहानी समझो, यह एक बटा तीन का तुल भिन, दो बटा चा, उपर मैंने बटा 把它 उसको लिक लो, लिखने के लिए ना बताना पड़े कि हाyan, लिखो, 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 अभिया, वो तो पता निंक क्या सिस्टम होcciones को गया, इस सब अलग हो गया, डेखो, आठ बटा बारा, यहां पर समझो, पहले जाने दो, कि Ansabewва ansa और हर दोनों में एक निश्ची संख्या से भाग करेंगे कैसे इसमे भी दो से भाग कर लो ग tratar और आठ दो करना थोडवा सा इसमें जुकाड बना लो इसको उपर करके कहए को गंदबी यार देखो डोनों में भाग करना है मैं यह समझ रहो न हम क्या करने वाले हैं हमने यह विन हमारी रियल में थी 8 बटा 12 इसको हमने 2 से बाग किया दोनों में तो बच्चा कर लो ना दोनों का अलाग अलाग ही कर लो चाहे तुम यह 2 चौक 8 ये दो छंग बारा इक्वल कितना आगे 4 बटा चा यानि आप कह सकते हो क्या कह सकते हो 8 अपान 12 का जो तुल बिन है equivalent fraction है 4 अपान 6 है क्या है 4 अपान 6 है इसको फिर से 2 से भाग कर दो तो ये 2 हो जाएगा ये 3 हो जाएगा यानि 8 बटा 4 का तुल बिन चार बटा 6 दू बटा 3 ये सब है अगर हम पूछे कि दू बटा 3 का तुल बिन बताओ बिटा तो दू बटा 3 की तुल बिन 4 बटे 6 आट बटे बार ये भी है समझ गये ना इसके अकार्डिंग और कुछ बना सकते हो चलो मैं 15 से गुड़ा कलूं दोनों में तो 15 दून तीस और 15 तीय पैतालिस यानि हम कह सकते हैं कि दू बटा 3 का तुल बिन 30 बटा पैतालिस भी है क्या किया मैंने 15 से मल्टीपल किया दोनों में उपर नीचे और क्या लेकिन एक बात और समझ लो बच्चा अब ये 30 बटा 45 इसकी तुल बिन नहीं है क्यों? किसी भी इत कंडिशन में आएगा ही नहीं समझ गए ना? तो यानि ये दोनों क्या हैं आपस में ये दोनों तुल बिन है और बिटा ये दोनों और ये ही छुटकी वाली ये ये तीनों तुल बिन है अपस में ये तीनों ये दोनों और ये समझ गए ना? ये होता equivalent fraction उमीद करते हैं आप fraction का टाइप समझ गए होंगे एक होती बड़ी खतरनाक बितत बिन बितत बिन के बारे में हमें हाँ पर discuss नहीं करेंगे किसी काम की नहीं होती हो तो फिल हाल कि 12 अपाने टीन है इसे हमें क्या करना simplification करना मतलब सरली करन करना इसको काटना है छोटा-छोटा कैसे देखो एक बच्चों यहां पर इस्टाइल दिखाऊं बच्चे क्या करते हैं ऐसे करते हैं अच्छंग बारत दोनों अठारा लेकिन उनको यह नहीं पता यह तो अभी और कटेगा अभी तो इसके चाहीं नहीं पूरी हुई तो यह तीन से कटेगा तीन दुन अच्छा तीन रिकानों मतलब दो इस्टेप में कटा तो यहां तक आया न हाँ आया न अच्छा ठीक है अब यह बताना जा रहा इसी को हमने यहां पर लिखा अठारा अरे यार इसे नहीं बैया पहले ट्वेल लिखा है ऐसे मैंने लिखा ट्वे नीचे लिखा एटीन अब ध्यान देना इसको अगर मैं ऐसे करूं सिक्स टूजा मतलब मेरा दिमाग भी लग रगडबड हो रहेगा काफी रात हो गई ना रिकार्ड औरी कलास सिक्स टूजा ट्वेल और सिक्स त्रीजा एटीन अच्छा यह बताओ यह पहला तरीका था ए और यह कौन सा अब भी बच्चा सभी जितने भी साथी जुड़े हैं जल्दी से कमेंट करके बताएं कौन सा आपको अच्छा लगा कौन सा करना चाहोगे यह करना चाहोगे दो बार में काटने वाला या एक बार में अब देखो आप लोग कहोगे यह कैसे आपने किया आगे नहीं कट पाया नहीं देखो यह जो टू अपांथ रही है कोई एक ऐसे शेम नंबर से दोनों नहीं कटेगी जैसे यहां पर देखो यह तीन से छे भी कट रहा था नौ भी कट रहा था कटने का मतलब क्या होता मैंने पिछली पांच कलास में पढ़ाया उसको देखलें description में link दी गई है ठीक है चलिए तो यह एक परकार से अब क्या है satisfied है पूरी तरह से यह किसी भी एक same number से दोनों डिवाइड नहीं होगा इसलिए इसको छोड़ देंगे और हां comment करके मुझे यह बताना कल इसको देखो यह एक बार में क्यों कट गया एक्चूली करते क्या न इसका पहले थोड़ा सा गुप्त बाते समझो इन दोनों का हम निकालते हैं एक सी एफ क्या निकालते हैं एक सी या फिर बोलें तो जी सी एफ अब इनको जी एफ मत पढ़ना नहीं तुम कुछ और मतलब निकालोगे सी गायब मत करना इसका मतलब होता ग्रेटेस्ट कमन फैक्टर या हाईअस्ट कमन फैक्टर और टोल और एटीन का अगर हम जी सी एफ निकालेंगे ए एंचे एक अ जया न एक एक्जाम्पल और देख लो इससे बड़ा खतरनाक है उसको भी देखो जल्दी देखो फटा फट देखो देखो नीचे वाला ध्यान दीजिए प्यार से देखिए देखिए बबुआ इनको जरह ध्यान से देखना यह 128 अपान 256 है क्या कहता है ध्यान देना अगर इनको हम बच्चों वाली बिधी से काटेंगे ऐसे दो दो से काटेंगे तो दो चंग बारा दो चोग काट यह दो एककम दो और दो दुना चार और दो अठे सोला एक बार कट गया इनको फिर से काटेंगे दो दो तिया इचा दो दुना चार और यह दो चंग बारा और 248 फिर से काटेंगे इनको तो 2 1 2 2 3 2 2 2 4 फिर से काटेंगे इनको तो तो अठे 16 और दूर इसे क्यों ठीक है अभी इनका पेट नहीं भरावी और कटे गये एक दम राक्षा सो गया वही पेट नहीं भर रहे इसका देखो दोसे काटो 248 और और दो अठे 16 चार बटा आठ अभी फिर भी पूरी तरह से सर्टिसफाइड नहीं है फिर से दो से काटो दूना चार दो चोग आठ फिर से दो से काटो आप यहां पर क्या देख रहे हो यह सिंप्लिफिकेसा ना जानने वालों की इस्थिती है जो इतनी बार काटते हैं समझ में आया इसके पीछे एक छोटा सा फंडा है छोटा सा मेथेड है जो मैं आपको सिखाना चाहता हूं कि सबसे पहले दी गई भिन का आपको HCF निकालना है उसके बाद एक बार में कड़ जाएगा आपको यह 18 बार नहीं बुजाना है समझ रहे हो ना देखो कैसे समझ रहे हो कि नहीं जितने भी साथी जुड़े हैं वो सभी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जिससे की बिल्कुल फ्री पढ़ सकें घर बैठे और हां इस सेशन को लाइक नहीं किये भाई यह ना तो लाइक कर देना बाबू और क्या मिल र लेंगे हम HCF निकालेंगे HCF निकालना मैंने आपको बहुत अच्छे से सिखाया है आप HCF निकाल लो 128-256 का आपको मिलेगा 128 आएगा क्यों आएगा ने 128 इनका HCF तो 126 126 काटोगे तो यह वान अपन टू आजाएगा एक बार में आगया अंसर लेकिन आप कहोगे हमें टे हाज बोलते हैं कि महात्म समाप वर्तक बोलते हैं निकालके करते हैं एक वार में कड़ेगा अ CornECरllo लेकिन कैसे से कटे लो तो हमें तो पता ही नहीं था कि 108 से दूश्यों सब्सक्राइब करता है लेकिन इसका एक 108 से आ गया हमें पता हो गया अगर HCF आया है तो पक्का कटेगा वह समझ रहो ना अगर HCF आ गया जो गिंती अगर सई से निकाले हो तो फिर उससे वह दी गई दोनों संख्याएं होगी समझ रहो ना जैसे देखते नहीं हो कि अगर पता चल जाए आपके पापा जी को कोई गलती आपने किया है तो कहेंगे नहीं नहीं मेरे बेटा गलती नहीं किया बहुत अच्छा बहुत अच्छा अब देखो समझो कुछ और भी एक्जांपल आप लोग जल्दी से मैं देख रहा हूं सभी का कमेंट देखो आपको रिपलाई मिलेगा हमारे मित्र लोग आपको रिपलाई करेंगे मैं नाम नहीं बोलूँगा आप क्योंकि पढ़ाई नहीं हो पाती देखो इदर इनको क्या करेंगे हम सिंप्लिफाई करेंगे मैं वही मिधर लगाउंग ज और बारतियां 36 इस तरह से टू अपान थ्री फाइनल फ्रेक्शन आजाएगा अगर दो-दो से काटो के लंबा खिच जाएगा हाँ इसमें अब थर्टीटों इसमें आप थर्टीटों और फॉर्टीएट का से इस निकलो गी इनका से था कितना थे कितना फ़ोकर यहाँ इंचा इएगा इननका सिक्स्टीन भाईया sun आएगा क्योंकि 163 जा 48 होता है एंड 16 टूजा 32 होता है यह बाप दादा हैं दादा बाब हैं समझ गए ना समझो मतलब उल्टा हैं अब इनका क्या होगा 56 एंड 24 का HCF करके देखो कितना आएगा कि से बनाएगा क्या नहीं से बनाएगा तिये कटेगा नहीं एट आएगा कितना एट आएगा एट आएगा ना हम एट ही आएगा एट से बन जा 56 भाई आठ सते चपन होता है आठ तरिक चोविस आया समझ में यह होता है सिंप्लिफ इंग्लिस तो मुझे नहीं आती लेकिन मैं दिर दिर सीख ले रहा हूं आप लोगों के साथ में बात समझ में आ रही ना कुछ बुझा आ रहा है न लिकना मतलब जीसे तुम इलाबाद नाम से पहले जानते थे आप बाते हो गई पुरानी अब यह ट्राइपोड हमारे उपर पता ने क्यों खपा हो गया है यह बार बार गर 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 घर जाता है आप सोच रहोंगे भूकम पार राए नहीं प्राइब जोड़ना इसका मतलब होता बिन्न का जोड़ना यह इदर देखो कुछ नमूना दिया गया है सब्स्ट्रेक्शन आफ फ्रेक्शन मतलब की घटा न यहीं पलस की जगा माईनस हो जायगा बस multiple of fraction and division of fraction ये सारी चीजें हम लोग पढ़ने वाले हैं इसलिए पूरा class को एंडे तक देखना बड़े ही प्यार से देखना वैसे देखना जैसे देखते हो देखो क्या होता जरा एक बार फिर से बता देता हूँ जो नए नए महमान है जैसे ये लिखा है न बीच में एक लाइन होती नीचे गिंती होती उपर एक गिंती होती है तो नीचे जो गिंती होती इसको हिंदी में हर बोलते हैं इंगलिस में डेनोमेनेटर बोलते हैं उपर वाली गिंती को अंस बोलते हैं हिंदी में इसको numerator बोलते हैं अगर denominator equal है तब क्या होता है पता है आपको ऐसे एरो लगाएंगे एक बड़ी सी लाइन खीचते हैं जिसमें दोनों समाजाएं नीचे इनको एक बार लिख देते हैं उपर one और one जो भी गिंती रहेगी ज़रूरी नहीं की one one है यहां पर one था तो मैंने one ही लिखा हमारी किस्मत में ही था तो ऐसे ठीक इसको लिख दिया इसको लिख दिया बीच में जो चिन था उसको लगा दिया इन दोनों को जोड़ दे सारी से जूट मत बोलना चलो यह हो गया अब देखिए इस तरह का एक तो मैंने बता दिया अब अगर हम थोड़ा सा चेंजिंग कर दें तो आप कंफ्यूज हो जाओगे इसलिए हम कोशिस यह करते हैं कि आपको पूरा आ जाए समझ में अच्छे से जैसे अब इसका एक इनोमेनेटर इक्वल है नीचे का दोनों गिंती दोनों में बराबर हैं है ना बराबर अब ध्यान से देखो भाई अच्छे से देखो प्यार से देखो मगर प्यार से अब इतना भी प्यार से नहीं कि पढ़ाई में मनना लगे देखो लेकिन नीचे सेवन है ना तो सेवन लिख दो यह फोर और थ्री क्या करना एड कर देना है ऐसे ही बिना कुछ की मैंने लिख दिया नीचे उमीद है कि आपको दिख रहा होगा अगर नहीं दिख रहा तो मैं एक बार जहांक लेता हूं कहां तक दिख रहा है अच्छा है वैसे दिख रहा है कोई दिक्कत नहीं है तो यह दोनों जोड देंगे तो यह हो जाएगा सेवन और यह सेवन अब हम इसका अगला इस्टेप आपको नहीं बता रहे नहीं तो यह सिंप्लिफाई होगा और सिंप्लिफाई कैसे होता मैं छटवी कलास में बढ़ा चुका हूं पीछे की देखो डिस्क्रेप्शन में लिंक है पिछली देख लेना ठीक है चलो तो यह आप समझ गया लिख लीजिए इसको मैं मिटाओंगा आज वीडियो थोड़ा बड़ा भले हो जा लेकिन मैं सामने ही सब कुछ करूंगा वीडियो रोकाओंगा नहीं कुछ भी क्योंकि मैं तो सबनु जब हर असमान हो मतलब हर समान ना हो इसका मतलब क्या चाहिया समान नहीं होगा तो क्या होगा आखिर उसमें अंतर होगा वो क्या होगँ के देखो बच्चा इसमें हर अलग अलग होंगे है यहां पर समझ या जैसे अम मैंने ने लिखा four upon three और प्लस वान अपान कामान हो यह दूसरी कंडिशन है हमारी ख्रास उनके लिए होती बाप ant funding को मेत नहीं आती जो मेत से उमीदि एक छोड़ दूसी जगह पे बीच में पलस था तो प्लफ लगा दो तीन का गुड़ाइस में कर दो कुछ समझ में आया नहीं आया बिल्कुल टेंसन मतलो अभी जाना मत कलास से पूरा देखना में इनका गुड़ाइस में किया वही सबको इतना आता है दो का चार में करोगे कितना होगा का 4 का 2 में करो गाठ हो मतलब वही हो गाना चाहे 2 का 4 में खीच देंगे जो भी लाइन है अरे भाई यह लाइन थोड़ी बड़ी बना देते हैं अब इनका आपस में कर लेते हैं यह इस तरह से आपका एट में 38 करोगे यह था फाइस्ट मेथेड जिसका मैंने नाम दे दिया क्या भाई यह फाइस्ट मेथेड को वालो चलो यह चिंटू इनका नाम मने दे दिया यह किसका नाम है अब तुम लोग बताना कि चिंटू अच्छे लगे कि पिंटू देखो इदर साइड में अगला कि मजा आ रहे की नहीं आएगी धियरिय आएगी बहुत तयज आएगी तो मजा भी नहीं आएगी फिर ना देखो बगला अभी मैं इसको लगाने के बाद सामने से हटूं गा आप लिख लेना च्छाप लेना स्क्रीन साट ले लेना इसी क्यूस्चन करने का सीकेंड तरीका जो मैंने सोचा है वो क्या है यह देखो इधर साइड में इसकेंड तरीका यह है भाईया LCM लेना नीचे-नीचे गिंती का LCM लेते हैं LCM क्या होता है कैसे करते हैं जदधा जानकारी के लिए कमेंट करना क्लास खतम होने के बाद मैं बता दूंगा LCM का अलग से वीडियो है द मतलब लासा जी से बोलते हैं इसका पूरा नाम होता है लगुत्तम समाप वर्त है लिष्ट कामन मल्टीपल तो थ्री और टू का LCM 6 हो गया इसका मतलब यह नहीं की तिन दून अच्छे हो गया हाँ यह कहीं कहीं हो जाता है कब होता यह कंडिशन भी मैंने बताया है लेकिन हर जगा ऐसा लागू नहीं होता है अगर चार और दो है तो इस मतलबए इसका ल City चार दूरी नहीं कर लोगे गलत हो जाएगा तो गुड़ा नहीए हर जगा नहीं होता कहीं कहीं होता हैesc laugh to यह क्या होगा अ необходимо Also when a star in आएगा तीन का एक में गुड़ा करोगे तीन हो जाएगा फाइनल में उसी ढर्रा पर यह भी जाएगा कहीं और नहीं जाएगा आएगा उतना ही लेकिन थोड़ा थोड़ा तरीका अलग है बस इतना समझ गया चलें फिर आगे बढ़ते रहें देखो इजर साइड में बना के रखो गए सब अच्छा होगा देखो वह यह पिंटू थे अब बताना चिंटू-पिंटू में से कौन साथ चा लगा तोंको चलो इतना कर लिए बहुत ज्यादा कुश्चन सनी करवाएंगे एक्सरसाइज के लिए अलग से देंगे चुकी ज्यादा बड़ा वीडि देख लो इदम सिस्टम से ही बताएंगे इसमें भी कोई दिक्कत की बात नहीं है कि देखो अगर कोई समस्या होती तो आप थोड़ा देर रुप जाना वीडियो में छोड़ के मत जाना भाग कि तुरंत भाग लो निकल लो हटाओ चलो अनलाइन में तो यही मुसीबत है आ आफ लाइन में क्या होता टीचर चाहिए अच्छा पढ़ाया ना पढ़ाया बच्चों को मजबूर इंबैठ रहना पड़ेगा अनलाइन में मोबाइल मेरी है इंटरनेट मेरा है मैं देखू है ना देखू लेकिन देखोंगे तब भी पढ़ोगे तब आगे बढ़ोगे इसमें हर बराबर है तो नीचे को हर लिख देते सबसे पहले उपर की जो भी गिंती उनको ऐसे कब ऐसे लिख देंगे यह 17 था मैंने वैसे लिख दिया इसमें से सब्ट्रेक कर लो 17 में से 8 जाएगा कितना होगा नावाट 17 होता है न तो 9 आएगा ना बच्चा कितना से सिंप्लिफाय होगा कटे का फाइनल में तीन आएगा लेकिन मैं अभी इसको नहीं बताने वाला हूं आप लोग इसको लिख लिजे यह आपका हो गया इतना क्यूंकि इसको भी बता दूंगा तो फिर थोड़ा लंबा हो जाएगा सीखने वालों के लिए वह कंफ्यूज हो जब हर बराबर ना हो तब क्या और देखो यहां पे समझो झैसे म corpse दिया सत्रा बचा और माइनस हार बराबर ना हो मतलब आला गळग ओए अब चैन अब चलो इनको कैसे करेंगे इनके तो हर बराबर है नहीं इनमें भी वही दो तरीका है पहला कि आप तिर्षा गुड़ा कर लो दूसरा तरीका यह है कि आप LCM ले लो तो हम तिर्षा गुड़ा वाला पहले बता देते हैं तो तेरा उसरी 17 का तीन में बुड़ा करोगे सत्रातियां 51 बल्टीपल करना सबको आता है कोई दिक्कत नहीं हां सत्रतियां 51 कि माइनस कचिन लगाओ 5 का 2 में कर दो 10 बच्चा 5 का 3 में कर दो 15 इस तरह से आपका आजाएगा 41 अपान 15 बात समझ में आई कहीं कोई दिक्कत है तो बता देना बिल्कूल भी टेंसन मतले न ओके हमारी कोशिस होती कि हर केसी को मैं थाए आपको जानकर राश्चर होगा कि यह कलास में बच्चों के लिए नहीं पढ़ाता हूं बच्चों के मम्मी पापा के लिए पढ़ा कई बार बता चुका हूं ऐसा क्यों क्योंकि यह क्लास उनको कहीं मिलती रही उनको बड़ी सरम आती कहीं जाकर के बाहर पढ़ने में क्योंकि यह चोटी-चोटी चीजे कौन पढ़ाएगा अखिर है ना लेकिन हम पढ़ाते हैं सीटेट सूपर टेट टेट डीलेड हैं कुछ लोग हमसे प्रस्ण पूछते हैं हमारे रिष्टेधार में रिलेटिव फ्रेंड में इतना चोटा-चोटा पढ़ाते हो कौन पढ़ता है कि तुमको क्या मिलता इससे इतने चोटे बच्चों के पास मोबाइल कहां होता है दिन नमारे भाईया पूछ रहे थे मैं हो गए अब उमर हो गई अठाराफ लेके अठाई साल अब इतनी चोटी-चोटी भिन सवाल किस से पूछे कहीं अपने बच्चे से पूछ लें हो भी मजा लेगा ममी पापा चाचा चाची को यहीं नहीं आता है तो बस उनी का समाधान हम करते हैं गुप्त तरीके से कि कोई कोई जान भी ना पाए और वह आनलाइन पढ़ भी लें मोबाइल में को यह भी नजाने क्या कर रहें पढ़ रहें की कमेडी देख रहें हो गया यह आपका हो गया दोनों मतलब एडिसन और सब्स्ट्रक्शन अब अगला हम देखेंगे मल्टीपल मतलब गुड़ा वाला द कंडिशन जैसे मिले वैसे देखो जैसे एक बटा तीन और यह दू बटा तीन अब कहोगे इसमें हर बराबर है तो क्या होगा हर नहीं बराबर है तो क्या होगा बच्चा इसमें कुछ भी हो सब चलता है ठीक है हर बराबर हो या ना बराबर हो सब रूल एक होता दोनों में मिलते हैं डोनों मेंकी रूर्ल होता है और समझ रहो ना बफर सीटम का मतलब समझ रहो पहले होता था जो भाक्त लोग होते था पुजारी लोग कोई नंत्र जाते थे कहीं कोई प्रोग्राम होता था मतलब कपड़ा प्ले निकाले के जूता कैसे देखो समझने की कोशिस करो कैसे देखो in में हर बराबर हैं इन में इसे इन में ख३ Vik could दोनों में की की होगा जबकि जोडने घटाने में थोड़ा लग अलग होता है से उपर उपर का मल्टिपल नीचे-शे 2 का 1 में 2 और 3 का 3 में 9 फिक इसी तरीके से अगर हम इसमें देख़ें इसमें हर बराबर नहीं है इसमें 7 इसमें 8 इसमें 3 था 3 था बराबर था इसमें भी वही फुल स determination था 3 5 फंद्रा और ये 7 8 56 या 8676 लेकिन यहां पर आपको कुछ समझने वाली और भी चीजे हैं, कभी-कभी यह थोड़ा difficult हो जाते हैं, अगर थोड़ा सा चुक गए तो, वो क्या है वो भी मैं बता रहा हूँ, ध्यान से देख लो, वो भी समझ लो, मैं बार-बार बोल रहा हूँ, फिर से बोल रहा हूँ, कल पाओ नहीं, जाओगे तो कुछ पाओगे नहीं, समझ रहो ना, अब इसमें मैं क्या बताने वाला था अगला जो वो चीज समझो, दोनों तरब बताऊंगा, जैसे अगर ऐसे है, यह 12 है, मतलब 14 है, और यहां पर क्या बच्चा 10 है, और यहां पर एक है मानलो 15 है, और यहा मुसीबत खड़ा कर दिये, कोई दिक्कत नहीं, बहुत आसान है, इसमें हमें 14 पंद्राक पहाड़ा पढ़ना ही नहीं है, लेकिन जब नहीं पढ़ोगे, जब तुमको पता रहता बना, देखो यहां पर समझो कैसे, इनको आपको 2 से सिंप्लिफाई कर देना, नीचे उप में एक भिन बन जाएगी, 7 बटा 5, यह भी कटेगा, 5 तीनी 15, यानि 3 बटा यह आएगा, अब बात समझ में आई, हमें तो 14 पंद्रा का पाड़ा नहीं पढ़ना, बच्चा हमें तो 7 का पाड़ा और 3 का पाड़ा पढ़ना है, अब 3 का तो हमको आता ही है, है ना, यह आएगी नहीं, बलकि दोड़ेगी इसका नाम है, मैं थाएगी नहीं, बलकि दोड़ेगी 80 की स्पीड में भीने पिट्रोल डीजल की, क्योंकि पिट्रोल डीजल आजकल बहुत नहींगा हो रहा है, इसलिए वो ऐसे दोड़ेगी, देखो कैसे, यह मैंने पढ़ाया था, य कौन सी बिन है यह, अनुचित बिन है, उचित बिन है, सम बिन है, बिसम बिन है, मिसर बिन है, कौन सी बिन है, कमेंट करके जरूर बताना, चलो, यह हो गया, यह तो एक तरीका हो गया, एक और देख लो भाईया, यहाँ पे समझो, यहाँ पे और समझो कहानी क्या क्या हो र कलने रात दिन खोपड़ी पटक डाओ नहीं कटे गई है नहीं कटेगा तो इसमें क्या होगा यह आपस में नहीं कटेगा लेकिन यह पडोसी से इसकी बन रही सेटिंग तो क्या होगा पडोसी से भी बन जाएगा आज कल तो हाई कोट ने भी मानेता दे दिया सुप्रीम कोट डॉर्ट में आपने सुना होगा है ना इसो समझदाएं लोक जानते हैं कि एगर अपने घंबे नहीं नहीं बन रही तो पडुशी वाले से भी बन सकतीoured कैसे देखो यह कर सकता है साथ चो कर नहीं साथ एकम साथ काच कट रहा है न यह मलोडी सिर्फ मल्टिपल में होता है मतलब गूड़ा में होता है नीचे उपर से नहीं कड रहा तो यह बगल-बगल से कड सकता है मतलब लेकिन एक नीचे से उपर से होना चाहिए समझ रहे हो ना क्योंकि यह क्लास कुछ बच्चे भी देखते हैं इसलिए थोड़ा और जादा नहीं बोलते हैं आप लोग समझ गए आप देखो 15 एकम 15 और 15 तिये 45 कितना हुआ छोटा हो गे ना भी यह कितना आ गया फोर अपान वन और यह थ्री अपान वन फाइनल में मल्टीपल कर लो ट्यल आ गया दोनों में अंतर है कि नहीं बताओ इसमें और इसमें अंतर है ना लेकिन अगर उसी रूल पे चलोगे लखीर का फिकीर वाले कि भीया हमें गुड़ा करना उपर का उपर नीचे का नीचे त सब्सक्राइब करेंगे और हाँ इस सेशन को लाइक जरूर करेंगे जल्दी करिए बिल्कुल भी देर मत करिए पूरी भरपूर कोसिस करने आपके लिए कि आपको मैथमेटिक सच्छे से आजाए और आसान भासा में आप सीख जाओ ठीक है इस वीडियो को अपने सभी बढ़ा ही लिखाई आने चाहिए चल अब देखो कि डिवीजन मतलब भाग अब भिन्नों का भाग कैसे करोगे इसको भी समझो कि समझने की कोसिस करो पूरा भर पूर यार देखो लाइब में बढ़ाने में मन नहीं लगता है चुकि दिमाग बटा रहता है जो लोग डंड रहे कितने बच्चे कम हो गए और वीडियो रिकार्डिक में क्या होता है कोई टेंसन मुझे सिर्फ और सिर्फ पढ़ाना है मैं हूं और कैमरा है वस्ट तो इसलिए लाइप से बेतर पढ़ा ही वीडियो में होती है अब यह श्रीक्सार्व क्या ओता है यह विग्श्ट ऑ हर बराबर हो यह ना बराबर हो इसकी कोई कंडीफन नहीं होती है बस आपको गुड़ा आना चाहिए भिन्न का बस और वो मैंने पहले बता दिया तो यह हो गया इसका सिंपल सारूल है कि पहली फ्रेक्शन को ऐसे लिख लोगे हूँ बहु जैसे भी है वो थोड़ी मोटी जरूर हो गई अब भाग का चिन्न था क्या होगा गुड़ा लग जाएगा यह पलड़ जाता है बस यह पल्टी मार जाता है बिल्कुल नेता की तरह जैफे नेता लोग क्या कहते है चुनाओ के समय में मैं है बोलूंगा तोड़ा राजनेती वाली बात कहोगी हो जाएगी हां चुनाओ के टाइम पे नोकरी मिलेगी गाओं का भी कास होगा देश का भी कास होगा महें गटेगी सब कुछ अच्छा हो जाएगा और चुनाओ जाने के बाद पंदरा मिलियन टूइट किया था इस्टूडेंट ने अभी आपने देखा होगा पच्चीस फरोरी 2021 को रोजगार के लिए कोई सरकारी बयान नहीं आया सब सो रहें अभी तीन साल का टाइम है 2024 में फिर से आ जाएंगे युवाओं की बात करेंगे अभी नहीं देखो ये 5 आगे करके चलते थे फिर बाद में समझ रहे हो चलो अब ये गुड़ा हो गया गुड़ा का नियम आप लोग जानते हो तीन पच्छे पंदरा साच्चोकट थाइस ये पंदरा बटार थाइस लिखलो जाल दिसे कुछ लोग सोचते हैं बहुत बोलते रहते हैं बोलते फिल आपका फ्रेक्शन वीडियो मुझे लग रहा है काफी लंबा हो जाएगा लेकिन मुझे बताना तो पूरा है तो इसमें हर चाहे जैसे भी हो कोई दिक्कत नहीं ऐसे हो जाता है कि इतना हो गया इसी तरह का एक सवाल और भी इदर साइड में बता देता हूं इसको भी इसमानदारी से देख लो प्यार से देख लो यह कैसे है देखिए यहां पर यह है जैसे मालो 15 बटा कितना लिख दें 10 ठीक और यह डिबाइड भाई यहाँ पर समझो तीस बटा मालो 20 इनको अल करना और भी आसान है इनको 15 बटा दास ऐसे लिखेंगे इनको पहले मत काटो पिटो कुछ मत करो गुड़ा लगा दो भाई की जगा यह पलट गए न पलट गए न इसमें वही गुड़ा वाला नियम लगेगा पड़ोसी से इनकी सेटिंग हो जाएगी यह कट जाएंगे 15-30 समझ गए न यह क्या होगता से कम 10 10-20 क्या बचा यहां पेक बचा यहां पे क्या सिखा बिन्नों का जोड़ गटाना गुड़ा और भाग पूरी एक कलास में सिख लिया उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गये होंगे अभी जाना नहीं दिकानी खतम नहीं हूँ देखो यहां पे और आगे समझो पड़ों की बिन्नों का जोड़ना गटाना गुड़ा एक बटा दो को एक बटा तीन में जोड़ दें यह कैमरा भी यह बड़ा आजीब टाइप का है यह हमारा चेहरा पैचानने लगा थो बड़ा बस बाकी और कुछ नहीं इसके साथ यह मुसीबत है न कि मैं अगर इधर देखूंगा तो लाइट बढ़ जाएगी मेरा चेहरा ही देखता बस और अगर मैंने लाइट बढ़ाया पहले से कैमरे में तो फिर यह बोर्ड इदम वाइट हो जाएगा कुछ तुमको दिखे गए नहीं इसलिए मैंने लाइट नहीं बढ़ाया देखो समझो इनको कैसे करते हैं जरा समझने की कोशिस करना प्रियम इत्रों सब अगर हम बोलें आप से कि final में आप 2,3 और 4 का LCM ले लो इकठे तो दो एककम 2,2,4 फिर 2,4,3,12 फाइनल में 12 ही आएगा तो इनका LCM कितना हो जाएगा 12 मने लिख दिया अब 12 में तीन का भाग करोगे कितना आएगा आप जड़ा करके देखो 4 आएगा ना 4 का एक में ये लो खुष बस कड़ गया ना दो दून चारतीय बारा ही तो हुआ दो दून चारतीय बारा ना अब देखो 2 से बाग करोगे 12 में कितना आएगा 6 आएगा 6 का 1 में गुड़ा करोगे 6 हो जाएगा अभी नहीं समझ में आ रहा बिल्कुल जाना मत मैं अभी और अच्छे से क्लियर करूंगा टेंसन मत लेना बस कलास को पूरा देखना आगे समझ ये भरपूर कोशिस करना समझने की देखिए इधर कैसे वो भी बताऊंगा कैसे चार का भाग करेंगे ल्सीम में तीन आएगा अरे यह से आएगा ये लो ये चार का भाग करोगे फोर्ट रीजा खतम हो जागा न का यह इसमें अरजन कर रहा है इसको लो मिटा दिया ये लो ठीक अरे बारा से बारा गटा होगे जी रो आएगा खतम भाग पल तीन आया ना उसको पकड़ा रहो कसके पकड़े रहो लाके इसमें गुडा कर दो इसकी चुर्की पर जो बैठा वन में तो त देखिए मैं एक बार फिर से बता दूँ सबसे पहले हमें दी गई बिन्नों के हर का यानि कि नुम्रेटर का जो आपोजिट है डेनुमिनेटर डेनुमिनेटर का का LCM करना है हमने 3,2,4 लिया हमें 12 मिला LCM Maple नहीं आता तो कलास खतम उने के बाद कमेंट करिएगा बता देंगे उपर नंबर दिया उस्पे संपर करिएगा मिल जाएगा चलिए उसके बाद क्या किया भाई उसके बाद बस सिंपल सी बात है एक एक भीन ने तीन भीने दी गई है इनके हर से क्या करेंगे भाग करेंगे किसमें सिस्कून जब इसको लिख लीजिए चलिए अगला स्वाल के सामने है ता ज़्रा ध्यान से देखना बिल्कुल जाना नहीं कहीं भी इमांधारी से देखना जलो इस तरह से हमारी कोसिस होगी- violation को जोड़ घटाना गुड़ा और भाग सब कुछ बता दें हां तो एक और देख लेते हैं फटाफट क्यूंकि टाइम बहुत कम है दस मिनट के अंदर पूरा कर देना है नहीं तो बड़ी आफात बन जाती हमारे लिए इस तसल रूप से चलो इनका लेलो भाई दो तीन और सा सद का दो त्याइश सद के 42 होगा यह रिखना मत करना हर जगा फूरा करने से लसी इंच आन प्काइक कैसा नीजोग बनता है का बनता है पिछली कर दिस्क्रेपिशन में देखें लिंक दी गई होगी आप पिछली कर देख लिए जिए पीछे की साथ कर लासं है अगर उन सा हाब करना दो दूना चार घड़ते हाज जीरो दोज tuliais कितना की सायना 21 पकड़व लो कजommes के पकाड़ पॉक्ड लुसक में अपर आपार कर दो तीन में 11 का तीन में गुड़ा करना एंधी करलो नोचूत कैसे ये तीन एकम तीन तीन दूना चाही किसे भाझ किया था Surprise की कितना था का देख यह यह जाहर नियू स भाख करेंगे जब पायालिस में तो चूदा आएगा चूदा का एक में गुड़ा करो कि बच्छा दा हो जाएगा ज़ाएगा जो 42 में मिन्स 42 में तो 6 आएगा 6 का 4 में गुड़ा करोगे 64 24 हो जाएगा कितना हो जाएगा 24 साच्छंग 42 ठीक उपर उपर का सब को जोड़ लीजिए बच्चा चार ये चार आठ तीन ग्यारा हासी लाया एक कितना एक हासी ले किसमें जोड़ा तीन एक चार छे दस एक सो एक वटा बयालिस आप लोग कमेंट करके ये बताना कि ये प्रापर फ्रेक्षन है इंप्रापर फ्रेक्षन है लाइक फ्रेक्षन अनलाइक फ्रेक्षन मिक्ष्ड फ्रेक्षन और इक्वालियंट फ्रेक्षन ये किस परकार की भिन्न है इंगलिस और हिंदी दोनों लेंग्वेज में मैं बताता हूं हमारी भरपूर कोसिस होती है कि वो बच्चे वो गार्जियन वो भीया भावी एंकल अंटी जो हिंदी वहांसी राजे से नहीं है जैसे जो तमिलनाडू अगरा से हैं या फिर मराठी लेंग्वेज अगरा बोलते हैं महार बाकी इंग्लिस भी हम सीख रहें जल्दी ही आपको इंग्लिस की भी कलास देंगे टेंसन मतले ना कोसिस करने वालों कि कभी हार नहीं होती समझ रहो ना चलिए फिर लिख लिए अब आपका यह फर्स्ट ट्रम पूरा हो चुका है यानि कि एडिशन आप लोग कर चुके हो काम अच्छा करोगे नाम होगा देखिए कि तीन बटा पांच माइनस ध्यान से देखो एक बटा कि साथ हाँ माइनस आठ बटा तीन चलिए इनको क्या करना सब्ट्रेक करना है सबसे पहले LCM लेंगे पांच सत्य पैंटीस पैंटीस ती यहीं है तीन पच्छे बंद्रा ति अच्छ क्या हुआ पांच साथ और तीन लोगले ले लेना लासा निकालना सबको आता है तो बता देना बता देंगे चला अब क्या करेंगे 5 किना बट्राइगा जब 50 का वाक्वें करोगे 21 का तीन में गुडा करो तीन एकम 3 तीन दुन अच्छा-7 साथ से भाग करोगे 35 का 8 में गुड़ा करो 845 हांसिल 4 845 हांसिल 4 834 24 28 बड़ा खतरनाक बन गया यादी 280 बन गया इनको जोड करके आपस में घटाना है देखो क्या बनेगा समझने वाली चीजें हैं पर जरा ध्यान देना कैसे देखिए मैं आपको बताता हूं ध्यान देनो एक चीज समझना बच 28 में 15 जोड़ो 80 दफ 95 95 ये 295 बन जायेगा और ये 105 295 से 63 गटा दो चुकि उल्टा घटेगा सीधा घटेगा नहीं ये लो 5 में से 3 गया 2 5 में से 3 गया 2 9 में से 6 गया 3 232 आया क्यों सही है न 232 माइनस में आयेगा चुकि माइनस वाली संख्या बड़ी है और ये कैसे आता ह वो चीज में आपको पहले बता चुका हूँ कहीं भी अगर इस तरह सा मामला आटक जाता है तो जो गिंती बड़ी होती है चिन हमेशा उसी का लगता है जैसे एक एक जाम पल और देख लो अगर हमने 7 से 2 गटाया तो 5 आया लेकिन कहीं 2 से 7 गटा होगे तब भी गटा होग ठीक है तो 7 के पहले माइनस है इस लिए 7 क्या है माइनस में है तो इस तरह से आपने क्या देखा 2 तीन पदों वाली बिन्नों का जोड़ना और घटाना है ना इस तरह से कुछ एक्जामपल लिख लिए फट आफट जल्दी करिए नोट करिए तेर मत करिए टाइम नहीं है आगे बढ़ते रहिए सीखते रहिए इनको नोट करिए 10 सिकेंड का टाइम है आपके पास मैंने चमक बढ़ा दिया पीछे हो करके भी जल्दी करिए 10 सिकेंड ओनली 10 सिकेंड स्क्रीन साट ले लिजिए मैं सामने से हड़ चुका हूं जिससे आपको पूरा बोड दीके यह हों और क्या आपके लिए कुश्चन अगर आप गिनोगे तो 3-3-6-3-9 कुश्चन है आपके लिए इनको जरूर करना मैंने सब पढ़ाया है इनको नोट कर लिए हो तो हम आगे बढ़ते हैं बहुत जल्दी करिए अगर नहीं कर पाए तो वीडियो को थोड़ा पीछे करके लिखिएगा जरूर और करिएगा जरूर पिक है बोर्ड मास रूल बेसिक हाँ इसमें बेसिक का मतलब यह है कि हम आज आपको जो कुश्चन करवाएंगे उसमें किवल आधा बोर्ड मास का रूल रहेगा बस पूरा नहीं रहेगा बोर्ड मास के रूल की अगर बात करें त तो इसमें देखे क्या क्या होता है अर्डर होता है डिबीजन मल्टीपाल एडिसन सब्स्ट्रेक्शन लेकिन आज हम जो कुश्चन्स आपको करवाएंगे उसमें सिर्फ और सिर्फ यम्स यहां से सुरू होगा डिसे मतलब डिबीजन होगा मल्टीपाल एडिसन सब्स्ट्रे पढ़ते समय कब जब हमें सवाल प्रस्म समझ में नहीं आते हैं लेकिन अगर कुश्चन समझ में आते ना तो मैथमेटिक्स एक मुवबत की तरह काम करती है आंखों में नींदे ना दिल में करार फिर कहोगे मैथ भी क्या चीज़ों होती है जार है ना चलिए देखते हैं तो थोड़ा सा लग है क्योंकि इसमें प्लस भी है और भाग का भी चिने लगा है हाँ चिने तो आप लोग को पैचान में आता है न ये जोड का है ये कटाना का है यह सब जानते हो यह गुड़ा का चिन्द है नहीं जानते हो तो बता देंगे कमेंट करना आगे देखिए इधर साइड में समझीए प्यार से समझीए अगर हम यहां पर ऐसे लिखें 144 और डिवाइड बाइड वाइड ट्यल तो यह सीधा सीधा है कि 144 में 12 से भाग करना है और भाग करना हमने आपको बहुत पहले पढ़ा दिया बच्पन में छोटे थे आप तभी तो आपको पता है कि यह बारा एक कम बारा होता है दो आता है चार बारा दूना 24 यह जीरो आ जाता है यानि कि बच्चा आपको मालूम है जब भाग करोगे तो 12 आ जाएगा भाग फल बेड़े प्यार से कर लोगे अगर हम आपको यहां पर लेके आएं साथ प्लफ नो तो नो साथ सोला आप इसको बड़े अराम से कर लोगे यह सब बहुत ही अच्छे से और जल्दी जल्दी कर लोगे क्योंकि इसमें एक ही चिन लगा हुआ है ना जब मैं सामने से जाओंग अगर मैं यहां पर एक कुश्चन दिया आपको फोर्टीन अपान टू ऐसे तो आप इनको कटोगे तो साथ आ जाएगा यह सब बहुत फास्ट प्रोसेसिंग हो रही ना क्योंकि यह सिर्फ और सिर्फ एक ही टोपिक बोले एक ही पद है ऐसे समझे लो तो जल्दी हो रहा है लेकिन बोर्ट मास रूल में क्या होता है ना इसमें धेर सारे जो ऑप्रेशन हैं वो एक साथ करने होते हैं आप्रेशन का मतलब वोबायलोजी वाला चिर्फार नहीं मैथमेटिस्कल ऑप्रेशन भी होता है ठीक है जो मैं आपके सामने कर रहा हूं इसको देखिए समझ यह बोर्ट मास रूल के बारे में डिस्क्राइब तो हम थोड़ा बहुत कर चुके हैं बाद में और भी करेंगे आगे पढ़ते जाएं समझते जाएं इनका आडर हमें समझना है जैसे इसमें दो चिंद लगे हैं एक बाग का एक प्लस का एक कुश्चन अगर और ले लो बच् इसमें डिवाइड वाई थर्टीन और माइनस का फाइब और प्लस का एट आप ध्यान दो यह उपर का कुश्चन तो छोड़ दो इसको बाद में बताऊंगा हमें जीरो से पढ़ना है न इसलिए आहां से चलेंगे इसमें भाग का चिंद प्लस का है इसमें भाग का है प्ल इसमें भाग का भी चिना लगा है ये और ये गुडा का भी लगा बथ्चा जोड का गटाना का सब लगा है इन सवालों में क्या difference है कुछ अंतरह न इनको हल करना सबसे आसान है क्योंकि दो ही चिन है इनको हल करना थोड़ा सा एक step आगे qad यद को हल करना तीनों दोनों से ज़्यादा हाड है बात समझ में आया ना इस गॉन भी हाड वर्ट हाड डज नाट मींस इंपॉसिवल यह कठीन हो सकता है लेकिन कठीन का मतलब यह संभाव नहीं है संभाव है आप कर सकते हो चलिए एक-एक को हम इधर लाकर निप्टाते हैं बग besta ॐ बी और ओ को छोड़ दोवसे चलो सबसे पहले डी करेंगे जैसे सीरियल से लिखा यह का मतलब डी बीजन डीवीजन मतलब भाग जिसमें भाग का चिन लगा सबसे पहले उसको हल करेंगे फिर गुडावाला वाला तो चलिए हम प्राइब करके देखते हैं कैसे क्या होता है ध्यान देना भाई बहुत ही प्यार से देखना हाँ देखना मगर प्यार से बहुत ज्यादा भी प्यार से मत देखना कि मनी न लगे पढ़ाई में लेकिन हाँ कुछ थोड़ा बहुत कि देखो 12 कि डिवाइड वाई 4 प्लस 3 कि सबसे पहले डिवीजन का चिन आता है यानि हमें 12 में 4 से भाग करना बच्चा तो भाग हम सभी करना जानते हैं भाग कर लो तो 4 3 जा 12 3 आएगा यानि जितना मैंने अंडरलाइन किया इसकी जगा पर क्या हो जाएगा 3 बाकी का प्ल ठीक है इतने में कोई दिक्कत नहीं न चलिए आगे बढ़ते हैं समझ यह यह आप कर लिए इस तरह से अगर हम दूसरा वाला कुश्चन इसी मिला के हल करें तो यह तो थोड़ा सा जागा कम थी इसलिए मैंने यह खाना बना के इसमें हल करने के लिए ट्राई किया बाकी य करो सीधा फीदा भी कर सकते हो यह कुश्चन है 169 कि डिवाइड वाइड वाइव फ्लस का एट देखो बच्चा यहां पर सबसे पहले डिवीजन होता है क्योंकि हम बी और ओ छोड़ दिये हैं यह दोनों अगले स्टेप में करेंगे यह थोड़ा बड़ा हो जाएगा तो स सबसे बहले भाग करेंगे भाग का मतलब 13 से 169 में भाग करना है हमें पता है कि जो 13 है उसका इसक्वाइर नी वर्ग 169 होता है तो यहां पर फाइनल में 13 आ जाएगा जितना मैंने अंडरलाइन किया था उसकी जगा पे सिर्फ 13 आ गया माइनस कचिन यहां पर था वैसे लि मतलब कहने का यहां तो उसके आगे वाला इस्ट पे चले जौड़ अब जोड़ना करोगी जोडने में क्या करोगे यहां पर एक चीश समझने वाली है वो क्या है जरह ध्यान से देखना चाहे थोड़ा फई देखना बच्चा, यह प्लस 8 है और यह माइनस का 5 है, यह 13 प्लस प्लस वाली संख्या जुड़ेगी, कहोगे प्लस कॉन तेरा के पहले कोई चिन नहीं है न स्थर्टीन के, तो 13 क्या है, प्लस है, 5 क्या है, माइनस है, इसके पहले जो चिन होता, वही माना जाता है अगर बोलें 5 negative है या positive है 5 negative है क्योंकि इसके पहले minus है 8 के पहले plus है तो हम चोड़ेंगे तो 13 में 8 चोड़ेंगे 13 साथ 20 होगा 20 है 21-5 यह कहानी बनेगी जोड़ने का मतलब यह नहीं कि तुम 5 में 8 चोड़के 13 13 13 माइनस 13 कर लोगे 0 आ जाएगा ना गलत हो जाएगा यह 5 में 8 नहीं जुड़ेगा यह plus माइनस दोनों अलग अलग चिन है जुड़ते कब हैं लोगों में दोस्ती कब होती है जब हाव भाव मिलता है तो होती है आज कल तो लोग चेहरा देखके खुबसूरती देखके कर लेते हैं वह अलग बात है उससे दो यह होता बोर्ड मासरूल का basic concept आगे बढ़ते रहे हैं चलिए इसको मिटा देते हैं अगले पर चलते हैं बहुत कम time बचा है चूकि बहुत ज़्यादा वक्त नहीं है इस वज़ा से बहुत ज़्यादा questions तो यहां पर नहीं कर सकते हैं लेकिन हाँ हमारी भारपूर कोशिस ह होगी कि आपको बहतरीन से बहतरीन मिल सके हाँ चलिए देखिए समझ यह अगला अगला में भी ऐसे ही कर लेंगे भाई यह फोर इंटू सिक्स और माइनस का 5 और डिवाइड वाई 5 और प्लस का 3 है ना कितना मज़ेदार है ना बच्चा सबसे पहले भाग करोगे एक बात चाहाँ रहे मैं इसको खोजलेंगे बत्ती लेकरकर यह नहीं जरूरी कि सम्मे भाग सबसे पहले था इसलिए भाग करते थे अथे अब क्या करोगी कर लो फिर बाग कर भलो 5 का 5 में भाग कर लो बहुत ही आसान है बच्चा 1 आ जाएगा और प्लस का 3 गुड़ा का मतलब 4 चंग 24 माइनस 1 प्लस 3 जोड़ने वाला काम करेंगे 1 माइनस है यह प्लस है जुड़ेगा नहीं यह इसमें जुड़ेगा 27 हो जाएगा 24 में 27 फाइनल में 26 इस तरह क्या और भी कुश्चन बना करके आप लोग करेंगे और अगर कोई भी डाउट होता है तो इसी वीडियो में आ करके कमेंट करना जैसे ओ का कंफ्यूजन करता है जैसे कोई अंडर रूट में है मानलो कोई नंबर या कुछ भी या मानलो इसक्वाइर में है या साइन कास है मतलब कि जोड़ गटाना गुड़ा भाग के अलामा कुछ भी अगर अन्य टर्म दिए गए हैं तुनी को आडर या फिर अधर में लेते हैं अब बी का मतलब ब्रेकट आप जानी रहो यह ब्रेकट चार परकार के होते हैं चोट बढ़का हो गया मजला हो गया चोटा हो गया कि कि इसका मतलब क्या है यह सीरियल से हल किये जाते हैं अगर एक वाग भी करना है घटाना भी है जोड़ना भी है सब एक साथ होता है तो इसमें एक सिक्वेंच बाइब से पहले ब्रेकट अल्परों करोगे उसके बाद आप अधर जो भी इसमें दिए गए है तर्म्स उनक सब्सक्राइब करते हैं चलिए पिछली कलास अगर आपने देखा तो आप समझ गया होंगे तो यहां पर जो सिच्वेशन दिख रही उसकी एकॉर्डिंग यह है कि इसमें बरेकर Created तो है दूसरा अगर बात करें अधर वाला तो अदर का इसमें कुछ नहीं ना तो कहीं स्वायर है ना कहीं वर्गमूल है ना कहीं साइन काूष्ट है他 Caleb कुछ भी नहीं है यानि वह यहीं कि बात करें कि उसमें डिवीजन वाले बद भी दिये गए हैं तो ठीक है हम ब्रेकट से सुरू करते हैं सबसे पहले अगर ब्रेकट दिया होता है तो हम सबसे छोटा कोश्टक पहले हल करते हैं तो सबसे छोटा कोश्टक तक हम पहुंचेंगे उसके पहले जो जैसे लिखा है उसको वैसे लिख दे प्लस था तो प्लस और 24 से 12 जाएगा तो यह 12 बचेगा यह हम सब को अच्छे से पता है और यह कोश्टक इसमें बड़ा कोश्टक कहीं नहीं था ठीक है यहीं पेंड देखो बहुत आसान है कितना चोटा हो गया एक बार में लेकिन कुछ गलत भी हो रहा है क्या गलत नहीं हो रहा है पीच में प्लस का साइन था मने लगा दिया अब अगली लाइन में यह अठारा सो इवाइड वाई यह टेन उसके बाद अभी यह कोश्टक होगा आप सभी जानते हैं कि प्लस प्लस तोनों संख्या हैं जुड़ जाएंगी 12-618 मतलब 12-618 हो जाएगा तो भया हो इसके बीच में 10 और ब्रेकट के बीच में कोई चिन नहीं है तो इसलिए हम इस पे गुड़ा का चिन लगा देते हैं और यह 18 बन जाएगा इसमें किसी को कोई डाउट है कोई आपती है तो ब आप यहां पर गडबड कैसे हो जाएगा आपको गडबड हो जाएगा जाएगा कि अब हम अगर चले बोड्मास में तो यह कहता है पहले करोगे पर बाग पहले करोगे गुड़ा बाद में नहीं तो हमारे लिए तो बड़ा आसान था भाग कर लेते ऐठारा कर दस में 180 आ इसको भाग देते और बड़ा प्यार से 10 आजाता लेकिन वह गलत हो जाएगा फिर बोर्ट मास करो यहां पर अपलाई नहीं होगा इस तरह से तो हमें अपलाई करेंगे तो पहले इसको भाग करेंगे तो भीया इसको भाग करोगे आप तो कितना आएगा आपको पता है अगर सबको पता रहे किसी को पता है मैंने याद कर वाया था तो अथा宮ण चनलब होता है ना होता है अठारा कवर्ग 324 कहने का मतलब अठारा का अठारा में गुड़ा किया 324 और यह जीरो उतार लिया इस तरह से आपका अंसर हो गया 3240 दिख लीजिए क्यों हो गया आपका कुश्चन पिल्कुल टेंसर नहीं लेना अभी कलास को पूरा देखना जाना नहीं खबड़दार अगर चले गए ना गडबन हो जाएगा सब वीडियो को मैं बहुत देर में रिकार्ड कर रहा हूं रोजड़ो टाइम दिखा हूं अच्छा नहीं लगता लेकिन फिर भी मेरा मन करता दिखाने का अगर आप लोगों को दिखराओ ऐसे बहुत दूर होगा तो यह हमारा जो प्रोग्राम है वो सफल हो सके चलो इसको मिटाते हैं अगले कुश्चन की और आगे बढ़ते हैं आप सभी इसको छाप लिए होंगे तो मैं उपर से मिटाता हूं अपने गुरू जी की तरह कि नीचे वाले बच्चे लिखते रहें उपर का मैंने कुश्चन अभी सिर्फ मिटाया है कुश्चन नंबर सीकेंड देखो इसको भी लिख लेना आप सभी वान अपन टू कुछ लोग सोचेंगे कि जो बोर्ड मास का रूल पीछे पढ़ाया था वहीं सब है अरे बच्चा वह नहीं है कुश्चन सब बदले हैं इसको तुम मत भूलो चलो पाइनस का टू इसको बंद कर दो और ये टैन और इसको भी बंद कर दो यह हो गया कुश्चन चलो जल्दी से रेडि हो जाओ कितना आएगा फटपट राई कर लो सभी बच्चे इसको मैं मिटा देता हूँ चलिए जल्दी करिए देखिए जो भी परसना आपके सामने आए एक बार कोशिस जरूर करो कोशिस जरूर करो बिल्कुल हार नहीं मानना ठीक ना जब तूटने लगे होसले तो बस यह याद हम लोग भी फोलो करते हैं देखिए वोट मास रूल के कार्डिंग मैंने आपको बताया है कि सबसे पहले हम ब्रेकट हल करते हैं ब्रेकट में भी सिक्वेंस से करते हैं जैसे कि पहले सबसे छोटा ब्रेकट अगर छोटा से भी छोटा है रेखा कोश्टक तो सबसे पहले र अब हुआ हमें कौन-कौन से कोष्टक दिये हैं चुटका वाला दिया है तो हम चुटका कोष्टक तक आगे बढ़ेंगे यह लो ऐसे माइनस कर दो और यहां पर ध्यान दो तो दो एक तीन हो जाएगा कितना हो जाएगा तीन और पीछ में कुछ नहीं तो गुड़ा का चिन हो जाएगा यह ऐसे हां और यह 10 इसे बंद कर लो का आप कोई दिक्कत नहीं न मैंने क्या किया कुछ समझ में आया हमने सिर्फ इतना किया हैं यह जितना अंडरलाइन किया यह बशचा यह काहता है जो बॉर्ड मास Yakarů मैंने वही किया कि बच्चा इसमें यह काम करना वह क्या करना है कि जो चोटा कोश्टक था उसके अंदर जो भी हमें हल करना था उसको मैंने कर दिया अब यह मजला कोश्टक पकड़ेंगे वन अपांटू और यह ठीक है इसको पूरा-पूरा साल्व करोगे तो बच्चा यह माइनस दो का इसमें गुड़ा करोगे तो माइनस का छे आ जा कि यह माइनस का अच्छे गुड़ा का दस यह बन जाएगा इतना सभी को समझ में आ रहा है इतने में किसी को कोई आफ़त नहीं हो रही है ना चलो फिर कोई दिक्कत नहीं है बचबा चलो अब इनका अंदर में गुड़ा करोगे तो हमें पता है कि 10 चंग 60 हो जाएगा लिख दिया जाएगा अगर चिंद माइनस लगा होता तो ऐसा लिखा जाता है नहीं तो एक काम करते हैं कुछ भी नहीं करो इसको जरूरी नहीं कि ऐसे लिखो इसको ऐसे ही रहने दो क्योंकि बोर्ड मास का रूल चल रहा है तो फिर से लगाना यह थोड़ा सालक हो अब तो कोई दिक्कत नहीं है इसे हो जाएगा तो इसे लिख लो च्छाप लो आप सभी अगर कोई परसानी है तो बताते ही ना विल्कुल टेंसर मतले ना और एक बार मैं फिर से बोल रहा हूं देखो बार बार नहीं बोला जाता है कि क्लास को पूरा देखना भी दो ही जादा टाइम हम नहीं बिताएंगे चुकि हमें जल्दी फे जल्दी सारे कोईशन करवाने हैं और यह वीडियो काफी मुझे लग रहा लंबा हो चुका बहुत बड़ा वीडियो नहीं होना चाहिए नहीं तो आप लोग ज्यादा पढ़ते भी नहीं हो चलो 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 कि डिवाइड वाई दो का घाद दो और प्लस दो ठीक है यह टू है याद रखना और यह बंद हो गया यह माइनस का दो ठीक है यह कुश्चन आप लोग खुद से ट्राई करोगे बच्चे माइनस छे इसका अंसर आएगा ओके अगर कोई भी डाउट है तो बिल्कुल टें 12 12 इसको सब हल करना देखो यह मत सोचो कि हम कहां से लिख रहें कैसे ला रहे हैं बस आपको समझ में आए आप अभ्यास करो व्यूश्चन बनाएने से बनते हैं अपने से नहीं बनते हैं और अगर हम यहाँ पे डारेक्ट्ली पुश्चन बना देते हैं क्लास में वो उसका आंसर आएगा 148 चलो जल्दी से करो सभी बच्चे फट फट और बताना मुझे कर लोगे ना देखो सामने से जो थोड़ा सा इधर कट हो रहा है मैं उसको भी दिखा देता हूं आप बिल्कुल भी टेंसन मतले ना बस देखते रहे सब कुछ अच्छा है कोई दिक्कत नहीं है थोड़ा सा इसको जूम आउट कर देते हैं जूम था चलिए लिख लिए जल्दी से बिल्कुल टैंसर नहीं लेना भाई हो गया नंबर क्लासिफिकेशन आप नंबर का मतलब संख्याओं का वरगी करण यानि संख्याइं कितनी पर पेस किया है नेचुरल नंबर बोल नंबर इंटीजर नंबर प्राइम नंबर कंपोजिट नंबर और नंबर बहुत सारी नंबर है सब का आएगा नंबर बस देखते रहो देखो कि अगर हम आप से पूछे कि डिजिट क्या होता है वाटी डिजिट तो भया अगर गड़ी मैत पढ़ना है तो अंक के बारे में तो जानना ही होगा जैसे कहते हैं ना कि समुद्र में रहिए और पानी से परहेच करिए तो फिर ऐसा हो नहीं सकता है तो मैत अगर शुरू करना तो अंक के बारे में जानना मुश्ट इंपॉर्टेंट है जो हम लिखते पढ़ते हैं व है समझाओ कि कैसे आखिर अंक है क्या देखिए इसको कई तरह से डिफाइन किया जा सकता है और अपने अपने तो किसी परिक्षा में मुझे ने लगता किसी परिवास पूछी जाएगी लेकिन आपको पालूम होना चाहिए इसे अपने अधार पर आप लोग इसे डिफाइन कर सकते हो इसकी डेफिनिशन दे सकते हो जैसे कि हमारे जानकारी मिली है उसके अप लोग लिख लेजिए हिंद नुमेरल बड़ आजीब सा बात है चलो लिखो अडिजिट इज आ सिंगल सिंबल सिंगल और यह सिंबल बोल रहा हूं सिंबल मतलब वह जैसे किसी जीच को डिनोट करने के लिए हम लोग सिंबल का यूच करते हैं ना समझे रहो संकेत एक परकार से ठीक है डिजिट इज इ लिखलो आप सभी यूज तुमेक नुमेरल नुमेरल मतलब वही नंबर या फिर नंबर लिखलो यूज तुमेक नंबर ठीक है एक्जांपल लिखो नीचे जीरो अरे वही नहीं तक लिखलो जीरो वन टू त्री फोर फाइब सिक सेवन एट नाइन और दा डिजिट और दा टैन डिजिट हो गया जिनको नहीं समझ में आएगा वो बताएंगे तो इसको हिंदी में कैसे लिखोगे आटिजी आइजा अस origins on तर आप इससे ऐसा लिख सकते हो कि जो एक ऐसा सिंबल एंंक एक ऐसा संकेट है जिसको हं संख्याओं को लिखने के लिए परियोग करते हैं जो सुधमासा में लिखना चाहें इंदी में लिखनें एक ऐसा संकेट है जिसको हम संख्याय लिखने में परियोग करते हैं बस ये एक परकार से सिंबल है जैसे आपने देखा होगा mathematics में बहुत चीजों का सिंबल होता है उसी सिंबल से ही काम बन जाता है जैसे पाई ये पाई का सिंबल होता है जो लोग मैत मुगरा के अलावा साइंस भी पड़े हैं बैकल जी इसमाल जी सका मतलब जानते होंगे वह लोग है ना ये समस्णतन으면 किया बोलता है han तो यह सभी क्या एक परकार से बिसेस रूप से सिंबल हैं जैसे अगर PBR study की बात करें तो बीना PBR study लिखे इसका लोगो जो है वो भी क्या एक सिंबल है है ना मतलब वहां से भी पैचान होती है तो यह हो गया डिजिट हाँ इसमें थोड़ा सा और भी लिखवाना था क्या बस वही था अगला लिख लो एक लिखो नुमेरल नुमेरल देखो मैं हिंदी में बता दूंगा आप टेंधन मतले न यह थोड़ा सा सबके समझ में आता है थोड़ा इस टेंडर्ड अगर इंगलिस भी होती तो इस वज़ा से हमारी कोशिस है कि थोड़ा सा चेंजिंग हो ठीक है दनुमेरल 153 153 इज मेड़ अफ इज मेड़ आप अभी हिंदी में भी बताऊंगा फिरी डिजिट इज मेड़ आफ थी डिजि हिंदी में ऐसे लिख लो संख्या संख्या 153 से मिलकर बनी है से मिलकर बनी है मतलब समझ गए कि जो संख्या है भेजा 153 से मिलके बनी है ज sehen यह अंक 24 7 से मिलके बनी है यही होता इसका वास्तों में मतलब समझ गए ना जबागी ज़्यादा इसमें कुछ कहीं आता है नी इसको ऐसे भी समझ लो मोटा मोटा और आप एक्जाम्पल के तौर पर जैसे आपने पढ़ा होगा इंगलीस में वर्ड और लेटर हम सभी जानते हैं कि 26 लेटर होता है इंगलीस में जैसे यह सभी एक एक लेटर होते हैं लेकिन अगर हमें काउ लिखना होता है तो एक से अधिक लेटर का यूज होता है तो ऐसे जान लो आप जैसे मालो लेटर में क्या क्या है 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 सी कव हacho है दाभलू है उसी तरह से इसमें जैसे वान है ट्रौ है फाइफ है तो में एक से क्लग दियार करते हैं जीए कभी एक शेख लिखक लेटर संख्या वह अलग बात है बुलने को लोग कुछ भी बोलते हैं लेकिन रियल में ही है कि जो यह डिजित मने जाते हैं अंक होते हैं अकले अगर एक से अधिक हैं तो आप उनको संख्या बोल सकते हो मतलब 10 के हाँ दस से सुरू हो जाता संख्या लेकिन उसके पहले जो होते सभी डिजित होते हैं इसके बाद अब हम बात करते हैं मुख के रूप से संख्या क्या होती है तो भाई यह संख्या की बहुत सारी परिभासा है बहुत सारा सिस्टम है इसका भी समझे लो संख्या क्या है देख का उप्योग गडणा गडण माप माप वा लेबल कि अग्ष्या एक गड़ितिये वस्तु है जिसका उप्योग गडणा माप और लेबल में किया जाता है इसको ऐसे समझे लो गड़ना जैसे आपने देखा होगा भारत की जन गड़ना हुई थी 2018 में तो गड़ना का मतलब गिना गया था कि कितने लोग है पाने देश में और कितने नए लोग आ रहें दर्ती पे उनकी अभी काउंटिंग नहीं हुई 10 साल हो गया तो गड़ना में यूज किया गया माप माप का मतलब जैसे दूध अगर है तो दूध अगर मालो एक बाल्टी में र यह सब क्या होता है कि SAM कि यह संख्या की परिवास हो गई इसको है कि लिखना पड़ेंगा लिखो ङंडियों में समझोगे जैदा बेतर समझ में आएगा जो बच्चे कनाटक से हैं औरिशा से हैं पंजाब से हैं या फिर कहीं अन्राजे से हैं जहां पर हिंदी बहुत अच्छी नहीं बोली जाती है उनके लिए समस्या होती है अगर हम सुद्ध हिंदी में लिखते हैं तो काफी परसान होते हैं ठीकिए यह झाल होते हैं डीकर अन्हें नंबर इज़े इस एं एं आर्थ मेटिगा बहिं यह ऐसे हैं आर यह लुकुश्पा ऍहां पार रिफर्जेंटिंटिंग representing the quantity and used in making, used in making calculation, मतलब आपको कुछ समझ में आ, एक बार फिर से सुन लो, a number is an arithmetic value, a number is an arithmetic value, used for, used for representing the quantity, quantity मतलब होता मात्रा, जैसे अभी मने आपको बताया न, एक लिटर दूद, पांच लिटर दूद, दो किलो आलूद, आठ किलो चावल, यह मतलब क्या, एक मात्रा, ठीक है, and used for making calculation, भाई, calculation में भी संख्या का यूज किया जाता है, आप कुछ भी जोड़ना घटाना करते हो, ऐसे कुछ भी करते हो, उसमें भी क्या होता है, नंबर का यूज होता है, होता है कि नी, यह हिंदी इंगलिस की दोनों की अलग-अलग तरह से परिभासाएं होंगा इनकी, देखिए साथियों, एक्चुली जो संख्याएं होती हैं, वो, होती तो कई परकार की हैं, लेकिन हम यहाँ पर जो हमारे दैनिक जीवन में अधिकान से यूज होती हैं, शिर्फ उन्ही के बारे में पढ़ते हैं, जितनी हमें जरूरत होती है, आप लिखिये, क्लासिफिकेशन आप नंबर इंगलीश वाले लिख लें, हिंदी में लिख लीजिए, संख्याओं, संख्याओं का वर्गी करण या फिर परकार, वर्गी करण लिख लो, आप लोग, देखिये, हम सिर्फ और सिर्फ इंप्वार्टन नंबर के बारे में बात करेंगे, अगर इनको हम सिंपल और बल्कुल बेसिक तरीके से वर्गी करण करेंगे, तो काफी लंबा हो जाएगा, तो जो हमारी यूजगा है, मेन मेन, क्योंकि टाइम बहुत कम हैं में वही पढ़ना है, तो साथियों नंबर एक इसमें फैस्ट में जो हम लोग पढ़ेंगे आप लिख लो, नेचुरल नंबर, नेचुरल नंबर, हिंदी में इसे बोलते हैं बच्चा, प्राकरTिक संख्या, आकिर ये प्राकरTिक संख्या कौन से पक्छी का नाम है, बही नेचुरल वर्ड सुनकर के आपके दिमाग में कुछ, पेड, पौधा, नदी, पहाड, परबत, गड़्डा, गुड़्डा, खुशयाद आया, मतलब जो प्रकृति ने बनाया है, अब देखो यहाँ पे समझो, नेचुरल नंबर एक प्रकार से ऐसे समझ लो, कि वो नंबर जिसको इंसानों ने नहीं बनाया, मतलब आजमान से गि किसके बारे में, अब नेचुरल नंबर के बारे में, तो ऐसे ही समझ लो, वो संख्या है जिनको हम गिन सकते हैं, गिनती की संख्या है नेचुरल नंबर कहलाती है, यह भी आप लिख सकते हो, ठीक है, कि गिनती की संख्या है, नेचुरल नंबर कहलाती है, जिनको हम गिन सक हों अगर मैंने इक मारकर लिया बोलू इत्ता है तो आप गिन के बता दोगी alec अगर मैं दो ले लूंत में तो इस आप मेरे ही सही मारकर है अगर जोड़ मतjob tap भुख नोट का तंको कुछ धिक रहा है माने शचरे के क्वला काहा है scientific काए अगर मैंने कहा कि हमारे हाथ में सुनने रुपया है आपको कहीं दिखा रुपया सुनने हाथ में कहा है नहीं न अगर मैंने कहा कि हमारे हाथ में एक पैन है तब आपको गिंती आएगा आपको दिखेगा भी एक है तो आप समझ गए न यानि वह संख्या जिसे हम गिन सकते है और एक प्रकार से परजंट कर सकते हैं किसी ощущ देखो भईया यह integer जो है ना इसका मतलब है पूडांक, फोजिटिव मतलब धनात्मंक, इनका ये मतलब है कि जो प्रकृतिक संख्या है, वो क्या है? एक काउंटिंग नंबर है, मतलब गिंती वाली संख्या है, गिनी जाने वाली संख्या है, set content positive integer मतलब जिसमें धन पुढ़ांक सामिल होते हैं या फिर जो धन पुढ़ांकों को आपन ने में सामिल करती है जो चाहे तो इसको गुमा फिराए कि चार लवर मिला के बोलो चाहे सीधा फिरा बोलतो कि गिंती की संख्याँ प्रकृतिक संख्याँ कालाती है या फिर वह संख्या जिनको हम गिन सकते हैं वह प्रकृतिक संख्याँ कालाती है यह तुमसे कहीं नहीं पूछा जाएगा बुढ़ा जाओगे कि प्रकृतिक संख्या क्या है अगर आप competition में आ गया हो अगर आप अभी भी बच्चे हो तो हो सकता है कहीं पूछ लिया जाए हाँ आपसे लेकिन यह पूछा जाएगा कि प्रकृतिक संख्या की सुरुवात कहां होती है इसकी खतम हिंड कहां होता है तो भैया वो प्रकृतिक संख्या की सुरुवात वन से होती है बबुगा वन त्री फोर फाइब डड़ ड़ड़ कहां तक अनंत तक यह इंफिनाइट का चिन ऐसे लिखते हैं ना सीच इनीटि कि में सागे आपक अफेशंपाल में पुछ ब्लिख सकते हैं यह भी क्या है यह से इके माइनस हो गई तो वह नेचुनल नंबर नहीं रहा गई फिर कलपनाओं की दुनिया में पहुंच जाओगे कास हमारी साधी हो गई होती और हमारे बच्चे हमारे पास बैठ के पढ़ रहे होते अब कुछ लोग इस पर आजीब अजीब सा कमेंट करें अरे इनकी नहीं हुई म इसके बाद अगला नंबर लिखो ओल नंबर मतलब मतलब पूर्ड संख्या अब मतलब कुछ और समझ रहे हैं लोग नंबर फोल नंबर में पूरड संख्या क्या होती है देखे यह थोड़ा से समझे पूर्ण संख्या के बारे में दोनों का घर असे पास मैं अगल वगल में बलर थोड़ा सान तरह है जो दूरी है वह जीरो की है इसकी सुननिकी है इसको दैशी भासा में अगर हम बोले तो प्रकःठिक संख्या के परिवार में जीरो को भी अगर सामिल कर दे मतलब आप समझ रहो ना जीरो के कितने तक लिख सकते हो सुनने के ज़्यादा आगे आश्मान में पूरों के जमीन पे जावगे की कोशिश करो पूर्डव संख्या समझ में आई इंगलीज में बताया नहीं भी हिंदी में इंगलीज में लिखे लो हिंग गोल नमबर और यह नान नानिगेटिव नमबर नान नीगेटिव मतलग समझ रहे हो कि नहीं अरे कहने का मतलब वही प्रलस में है पॉजिटिव है बस फॉल नंबर में भी माइनस और संख्या नहीं आती है ठिक है and it does not include it does not include any fraction or decimal part मतलब कि पूर संख्या में कोई भी decimal या fraction सामिल नहीं होता है अगर one upon two है तो कहो बच्चा का यह पूर्ड संख्या है नहीं no और फलाने कहता है कि यतना लिखा है 0.45 यह पूर्ड संख्या है यह भी नहीं है सिदा सिदा कह रहा है कि फॉल नंबर are known as non-negative integer पुल मिला करके अपने खुपड़ी मिदना वसालो कि जो natural number पढ़े हो वही यह भी है इसमें सिर्फ और सिर्फ सुनने होता है यह इतना अंतर है बाद यानि counting number ही होती है यह भी इसमें लेकिन 0 भी होता है समझी गए ना जल्दी से आगे आगे बढ़ते रहो फट अफट क्योंकि टाइम होने वाला दस मिनट से जादा बड़ी यह वीडियो हम बनाएंगे नहीं अगर आप इसे यूटूब पे देख वा रहे हो तो हाँ पुणा क्या है कि इंटी जर है इसको देशी बाता में पुढांक वोलते हैं वही पुढांक वही पुढांक जो बच्चे ले आते हैं तो वह इंटर्व्यू लेता है तो कहते हम तो पापा को पास कराने को बोले पापा तो में टाप कराती है अब यह वाले गरी आएंगे बज़ती कर रहा मेरा लेकिन हखीका था यह पने देश की तो उनको टाप करा दिया वह उनसे मेडिया वाले पूछने लगे लों बताओ कैसे लिखी थी तुम कहां थे आया था तो बोली मैं तो पापा को पास कराने को बोली तो टापी कराती है ऐसे नहीं करना आप लोग पढ़े लिखे रहे हैं चलो पुड़ां क्या होता है सुन लो पहले इंगलिस में फिर मैं बताऊंगा उसका हिं होल नंबर बट इट इंक्लिउड और निगेटिव सेट आफ नेचुरल नंबर आलसो यह स्टेप में थे तीसरें पहुंच गए यानि कि जो होल नंबर होता है बच्चा जीरो से ले करके यह आला फलाना वाला जो पढ़े होना भी यह अरे यह फोर था यह इंटीजर में भ बात समझ में आई जबकि नेचुरल नंबर में और जो होल नंबर था उसमें निगेटिव नंबर इंक्लिउड नहीं थी लेकिन पुडांग की बात करें तो यह सब को आपत में सम्मेट लेते हैं समझ गए ना यानि सभी धनात्मक और सभी रिडात्मक संख्याओं को पुडांग कहते हैं हमारे समझ से यह हुआ इंगलिस वाले सुन लें इंटीजर आर अल होल नंबर सेट मतलब एक समुच्चे एक समू समझ लो ठीक है पट इट इंक्लिउड निगेटिव सेट आफ नेचुरल नंबर आल सो आगे लिखो जेड रिपरजेंट इंटीजर आफ इनटीजर आर इनको जो हम परदर्सित कर सकते हैं जेड क्या है नेचुरल नंबर का जो सिंबल है रही नानलिया जाएगा बोल नंबर का सिंबल है अभी तक मैंने तीन पढ़ाया तीनों का यह सिंबल है अलग अलग वह नंबर रियल नंबर कहलाता है जितने भी नंबर आप जानते हो बस उसमें से आपको एक नंबर छोड़ देना है वह है इमेजनरी नंबर अगर आपने सुना है कहीं कालपनिक संख्या ऐसे सुन लो इंग संख्या है जैसे कोई नंबर प्लस है या कोई नंबर माइनस है या कोई नंबर फ्रेक्शन है पतलब या कोई नंबर डेसिमल में है यह सभी क्या है अभी आपकी यह रियल नंबर क्या है यह रियल नंबर है बाबु किसी भी परकार की संख्या है सब रियल नंबर है लेकिन इसमें है कि आपको कल्पनिक संख्या को छोड़ देना वो रियल नंबर नहीं है वास्तविक संख्या नहीं है कल्पनिक संख्या क्या है इसके बारे में ज्यादा जनकारी तो फिल हाल एक वीडियो में बतानी पड़ेगी अलग से क्योंकि काफी लंबी कहानी है साट कट मैं से समझ लो कि वो संख्याएं जो i square equal minus one या फिर i equal under root minus one के रूप के होती है वो कल्पनिक संख्याएं कालाती है अगर आप इसके बारे में अच्छे से जानना चाहते हो तो आप comment करना देर सारा और आपको इसका अलग से एक कलास देंगे हम आप समझ जाओगे ये imaginary number क्या होता है तो समझ गए वास्तिविक संख्याएं क्या होती है all the positive and negative integer fraction and decimal number without imaginary number our calderial number यानि कि वैस अभी वैस अभी कौन कौन सी धनात्मक संख्याएं विनात्मक संख्याएं और दसंबलो संख्याएं वास्तिविक संख्याएं कहलाती है लेकिन ध्यान रहे कि इसमें कलपनिक संख्या सामिल नहीं है बस यह हो गया इसमें कोई भी संख्या ले लो आप मैंने बताया simple वाले number हो गया minus वाले हो गया वाले हो गया यह सभी वास्तिविक संख्या है यानि इसके आगे बात करते हैं रियल से हियाद आता है रेफनल नमबर की कहानी आप बहुत दिन से सीखते आयो लेकिन अभी तक आप काफी confusion में हो ना क्योंकि नाम ही ऐसा है रेफनल नमबर की प्रकृतिक संख्या की क्या कहानी है यहां पर आप ध्यान से देखो और समझने की कोसिस करो भाई यह प्रकृतिक संख्या क्या है प्राक्सिक्पड लिए और यह है तो टो按わか 나, नबर लिखने में लिख लो कि पर्मिय संथ्या क्यों परिमिय संथ्या परिमिय या क्या होती है तो कि इसकी अलग अलग परिभासा होती है छानकारी के कर दि GET कैंए में तो सिंपल में हम लोग पस ऐसे ही जानते आ कि वह संख्याएं जिनको पी अपान क्यू के रूप में लिखा जा सकता है वो पर्मिय संख्याएं कहलाती है यह याद रहे जब कि पी क्या है तो पी जीरो हो सकता है इतना याद रखना बस इसमें जो डेफिनिशन है उसके अकार्डिंग एनी नंबर एट कैन बी रिटेन एज रेटियो आफ वन नंबर ऑबर अनदर नंबर इसमें जैत अनिन बर यह पान क्यूंड आ ना दसिंबल क्यूरी पर जैंडर एटर्फन नंबर जैनि अगर हमें पर्मिय संख्याएं को कहीं दरसाना है तो उसे कापिटल की उसे लिखते है बात करें आपर्मिय संख्या की तो अपर्मिय संख्या का सिंबल होता है सिंबल याद रखना हर किसी का सिंबल याद रखना तो कुछ एक जंपल के माधन से समझते हैं अगर अंतर ना बताया जाए तो आपको समझ में ऐसे आसानी से नहीं आने वाला है क्योंकि इनकी गड़ी तो बड़ी उल्जी सी है तो भाईया इधर देखो बाबु समझने की को नम्बर है यह क्या है यह जा है अभी तो व Iím आपको समझाने के लिए लिख रहा आऌओ यह संख्या है इनकी का मतलब जैसे छे बटा ॥ा साथ हो गया यह परमिय संख्या हो गया जिरो बटा पांच हो गया यह क्या है परमिय संख्या हो गया क्योंकि यह P.A.P.A.Q के रूप का है लेकिन बचवा अगर हम ऐसे बोलें तुम ऐसे लिख दो नो बटा जीरो यह डज नाट इक्वल पी अपान क्यू कुछ लोग कहेंगे है तो यह पी अपान क्यू के बराबर देखो बच्चा इसमें क्या चुली ना जब इसको हम हल करेंगे तो यह इंफाइनाइट आगा अनंत इसका कोई एक निश्चित वैलू नहीं आएगी और फि अर्मिय संक्या है यह पी अपान क्यू का फाम है सही है लेकिन यहां पर हर जीरो हो जा रहा है यह गलत है मतलब हर नीचे का गिंती जो है यह सुनने नहीं होनी चाहिए इस बात और समझ लो जैसे मानलो इसी में मैंने लिखा अंडरू तीन बटा साथ तो यह क्या है पी खुल के फाम का है यह नहीं है जादी बता हुँ अब चाहिए रियल नंबर तो फिलहाल नहीं बात कर रहे हैं रेशनल की बात कर रहें यह रेशनल नंबर नहीं देख कैसे नहीं है क्यूं नहीं आप यहां से समझ लो पिर बताना अगर टेंसन होगी तो अग्वी जो आइन पांच लिखे था यह परमिय संख्या था उसलिए क्योंकि इसका वर्गमूल नौ का 3 हो जाता और तीन बटा साथ बन तो अगर इस तरह से कहीं लिखा है अंडरूट तीन बटा साथ तो यह क्या है अगर पांच बटा जीरो लिखा है तो क्या यह आप परमिय संख्या नहीं है समझ रहो ना अगर कहीं भी ऐसे नंबर लिखा है अंडरूट एटीवन अपान यह वन हंड्रेड इसका मतलब है एट अपांटेन एट अपांटेन मतलब आप जान रहे हो यह क्या एक रेफनल नंबर है लेकिन बच्चा अगर कहीं ऐसे लिखा है 35 अपान एक सो तीन और यह अ संख्या नहीं है क्योंकि इसका वर्गमूल पूरी तरफ नहीं निकलेगा 103 का अरज जाएगा यह आपने सीख लिया और इसमें किसी को कोई समस्या है तो बता देना बिल्कुल भी आप लोग पैंसर नहीं लेना लिख लीजिए फटा-फट नहीं समझ में आया तो कमेंट कर आपके बताना हम और भी बताएंगे, बहुत सारे नंबर बताएंगे, ठीक है, देखो बहुत सारे ऐसे कलπुलेशन हमें करने पड़ते हैं और वह ऐसे दिये होते हैं कि उनमें हमें डारेक्ट नहीं समझ में आता कि आअ ह्कि निस्चित सलूशन नहीं पराप्त कर लेते है हैं तब तक हम decide नहीं कर सकते हैं कि यहां पर ने धेले आप कहो कि इसका चला आंबर होगा की आप सभी जगा सोचो और बताओ आप कहोगे कि अभी तो आपने चुरंती बताया था, कि यह क्या है, यस तरह की जो संख्याएं है, वो rational number नहीं होंगी, क्योंकि वो कैसे हैं, क्योंकि वहाँ पर अंडरूर तीन है, अंडरूर तीन का और्गमूल पूरा पूरा निकलता है, नहीं लेकिन बच्चा देखो समझो ऐसा नहीं है इनको जो हम सिप्लिफाई हल करेंगे तो हमें पता एक नीचे एक उपर कड़ जाएगा नोबटा साथ आएगा जो कि क्या है एक रेशनल नमबर कितना असान है लेकिन हाँ एक बात और याद रखना अपने दिमाग में भर के रखना अगर यह अंडर रूट तीन बटा साथ और बच्वा यह प्लस होता यह प्लस होता बबुगा तब आप इसको काट नहीं सकते हैं याद रखना अगर बीच में प्लस या माहिना से तो फिर नहीं काट सकते हो आप ऐसे से कर्च कर्च वाला फिर गडबड हो जाएगा समझ गए ना यह क्या sum र नंबर है यहao नहीं क्यों नहीं करो यह कभी जलिसे अल होगा यहीं आसानी से और एक प्रूड्र favor ने जाते हैं तो अगर आप पढ़ना चाहते तो आपसे बिनवर नहीं बेदत है वीडियो को जादा से जादा से शेयर करो फूब बच्चे देखे जितने जादा बच्चे आएंगे लेकिन वीडियो खूब सेयर होना चाहिए लाइक होना चाहिए और सभी छाते चैनल को सब्सक्राइब कर जिलते फिर अगली कलास में बस थोड़ा सा इंप जादा